मत्ति रचित सु समाचार अध्याए एक इब्राहिम की संतान, दाउद की संतान, येशु मसीह की वन्शावली इब्राहिम से इसहाक उत्पन हुआ, इसहाक से याकूब उत्पन हुआ और याकूब से यहूदा और उसके भाई उत्पन हुए यहूदा से फिरिस और यहूदा और तामार से जोरह उत्पन हुए फिरिस से हिस्रोन उत्पन हुआ और हिस्रोन से राम उत्पन हुआ राम से अम्मी नादाब उत्पन हुआ और अम्मी नादाब से नहशोन और नहशोन से सल्मोन उत्पन हुआ सलमोन और राहब से बोज उत्पन हुआ, बोज और रूट से अबेद उत्पन हुआ और अबेद से यिशे उत्पन हुआ, यिशे से दाउद राजा उत्पन हुआ दाउद से सुलेमान उस स्त्री से उत्पन हुआ जो पहले उरियाह की पत्नी थी सुलेमान से रहबाम उत्पन हुआ और रहबाम से अभियाह उत्पन हुआ और अभियाह से आसा उत्पन हुआ आसा से यहुशाफात उत्पन हुआ और यहुशाफात से योराम उत्पन हुआ और योराम से उजियाह उत्पन हुआ उजियाह से योताम उत्पन हुआ और योताम से आहाज उत्पन हुआ और आहाज से हिजकियाह उत्पन हुआ और बंदी होकर बाबुल जाने के समय में योशियाह से यकुन्याह और उसके भाई उत्पन हुए बंदी होकर बाबुल पहुँचाए जाने के बाद यकुन्याह से शालतियल उत्पन हुआ और शालतियल से जरुब बाबिल उत्पन हुआ जरुब बाबिल से अभिहूद उत्पन हुआ और अभिहूद से इल्याकीम उत्पन हुआ और इल्याकीम से अजोर उत्पन हुआ अजोर से सदोक उत्पन हुआ और सदोक से अखीम उत्पन हुआ और अखीम से इलिहूद उत्पन हुआ इलिहूद से इल्याजार उत्पन हुआ और इल्याजार से मत्तान उत्पन हुआ और मत्तान से याकूब उत्पन हुआ याकूब से यूसुफ उत्पन हुआ जो मर्यम का पती था जिस से यीशु जो मसीह कहलाता है उत्पन हुआ इब्रहीम से दाउद तक सब चौधे पीड़ी हुई और दाउद से बाबुल को बंदी होकर पहुँचाए जाने के समय से लेकर मसीह तक चौधे पीड़ी हुई अब हीशु मसीह का जन्म इस प्रकार से हुआ जब उसकी माता मरियम की मंगनी यूसुफ के साथ हो गई तो उनके इकठा होने से पहले वो पवित्र आत्मा की ओर से गर्भवती पाई गई सो उसके पती यूसुफ ने जो धर्मी था और उसे बदनाम करना नहीं चाहता था उसे चुपके से त्याग देने का विचार किया जब वो इन बातों की सोच ही में था तो प्रभू का स्वर्गदूद उसे स्वपन में दिखाई दे कर कहने लगा हे यूसुफ दाउद की संतान तु अपनी पत्नी मर्यम को अपने यहां लाने से मत डर क्योंकि जो उसके गर में है वो बवित्र आत्मा की ओर से है वो पुत्र जनेगी और तु उसका नाम येश्यु रखना क्योंकि वो अपने लोगों का उनके पापों से उद्दार करेगा ये सब कुछ इसलिए हुआ कि जो वचन प्रभु ने भविश्वत द्वक्ता के द्वारा कहा था वो पूरा हो कि देखो एक कुमारी गर्भवती होगी और एक पुत्र जनेगी और उसका नाम इम्मानुवेल रखा जाएगा जिसका अर्थ ये है परमेश्वर हमारे साथ सो यूसुफ नीन से जाग कर प्रभु के दूद की आज्या अनुसार अपनी पत्नी को अपने यहां ले आया और जब तक वो पुत्र न जनी तब तक वो उसके पास न गया और उसने उसका नाम येश्व रखा अध्याए दो हेरो देश राजा के दिनों में जब यहूदिया के बैतल हम में येश्व का जन्म हुआ तो देखो पूर्व से कई जियोतिशी यरूशलेम में आकर पूछने लगे यहोदियों का राजा जिसका जनम हुआ है कहा है क्योंकि हमने पूरव में उसका तारा देखा है और उसको प्रणाम करने आये है यह सुनकर हेरोदेश राजा और उसके साथ सारा यरुशलेम खबरा गया और उसने लोगों के सब महायाजकों और शास्तियों को इकठा करके उनसे पूछा मसीही का जन्म कहा होना चाहिए? उन्होंने उससे कहा यहुदिया के बैतलहम में क्योंकि भविश्य द्वक्ता के द्वारा यू लिखा गया है हे बैतलहम जो यहुदा के देश में है तु किसी रीती से यहुदा के अधिकारियों में सबसे छोटा नहीं क्योंकि तुझ में से एक अधिपती निकलेगा जो मेरी प्रजा इस्राइल की रखवाली करेगा तब हेरो देश ने जियोतिशियों को चुपके से बुला कर उनसे पूछा तारा ठीक किस समय दिखाई दिया था और उसने यह कहकर उन्हें बैतलहम भेजा के जाकर उस बालक के विशे में ठेक ठेक मालूम करो और जब वो मिल जाए तो मुझे समाचार दो कि मैं भी आकर उसको प्रणाम करूँ वे राजा की बात सुनकर चले गए और देखो जो तारा उन्होंने पूर्व में देखा था वो उनके आगे आगे चला और जहां बालक था उस जगा के ऊपर पहुँचकर ठेहर गया उस तारे को देखकर वे अती आनन्दित हुए और उस घर में पहुँचकर उस बालक को उसकी माता मर्यम के साथ देखा और मुझे बल गिरकर उसे प्रणाम किया और अपना अपना थैला खोल कर उसको सोना लोबान और गंधरस की भीट चड़ाए तब स्वप्ण में ये चिताउनी पाकर कि हेरो देश के पास फिर न जाना वे दूसरे मार्ग से होकर अपने देश को चले गए उनके चले जाने के बाद प्रभू के एक दूत ने स्वप्ण में यूसुफ को दिखाई दे कर कहा उट उस बालख को और उसकी माता को लेकर मिस्र देश को भाग जा जब तक मैं तुझ से ना कहूं तब तक वही रहना क्योंकि हेरो देश इस बालख को ढूनने पर है कि उसे मरवार डाले वो राथ ही को उठकर बालख और उसकी माता को लेकर मिस्र को चल दिया हेरो देश के मरने तक वो वही रहा इसलिए कि वो वचन जो प्रभू ने भविश्व द्वक्ता के द्वारा कहा था कि मैंने अपने पुत्र को मिस्र से बुलाया पूरा हो जब हेरो देश ने देखा कि जियोतिशियों ने उसके साथ ठटा किया है तब वो क्रोज से भर गया और लोगों को भेज कर जियोतिशियों से ठीक ठीक पूछे हुए समय के अनुसार बैतल हम और उसके आसपास के सब लड़कों को जो दो वर्ष के वो उससे छोटे थे मरवा डाला तब जो वचन यिर्मियाह भविश्य द्वक्ता के द्वारा कहा गया था पूरा हुआ के रामाह में एक करुण नाद सुनाई दिया रोना और बड़ा विला राहेल अपने बालकों के लिए रो रही थी और शान्त होना न चाहती थी क्योंकि वे है नहीं हेरो देश के मरने के बाद प्रभु के दूत ने मिस्र में यूसुफ को स्वप्न में दिखाई दे कर कहा कि जो बालक के पाण लेना चाहते थी वे मर गए वो उठा और बालक और उसकी माता को साथ लेकर इस्राइल के देश में आया परंतु ये सुनकर कि अर्खिला उस अपने पिता हेरो देश की जगा यहूदिया पर राज्य कर रहा है वहां जाने से डरा और स्वप्न में चित पूरा हो जो भविश्य द्वक्ताओं के द्वारा कहा गया था कि वो नासरी कहलाएगा अध्याय टीन उन दिनों में युहन्ना बप्तिस्मा देने वाला आकर यहूदिया के जंगल में ये प्रचार करने लगा मन फिराओ क्योंकि स्वर्ग का राजिय निकाट आ गया है ये वही है जिसकी चर्चा यशा यह भविश्य द्वक्ताओं के द्वारा की गई थी कि जंगल में एक पुकारने वाले का शब्द हो रहा है प्रभु का मार्ग तयार करो उसकी सडकें सीधी करो ये युहन्ना उंट के रोम का वस्त्र पहने था और अपनी कमर में चमडे का पटुका बांधे हुए था उसका भोजन टिड्डियां और बनमधु था तब यरूशलेम के और सारे यहूदिया के और यर्दन के आसपास के सारे देश के लोग उसके पास निकलाए और अपने अपने पापों को मान कर यर्दन नदी में उससे बबतिस्मा लिया जब उसने बहुतेरे फरीसियों और सदूकियों को बबतिस्मा के लिए अपने पास आते देखा तो उनसे कहा कि हे साप के बच्चो तुम्हें किस ने जता दिया के आने वाले क्रोध से भागो मन फिराओ के योग के फल लाओ अपने अपने मन में ये ना सोचो कि हमारा पिता इब्राहीम है क्योंकि मैं तुम से कहता हूँ परमेश्वर इन पत्थरों से इब्राहीम के लिए संतान उत्पन कर सकता है अब कुलहडा पेडों की जड़ पर रखा हुआ है इसलिए जो पेड अच्छा फल नहीं लाता वो काटा और आग में जोका जाता है मैं तो पानी से तुम्हें मन फिराओ का बप्तिस्मा देता हूँ परंतु जो मेरे बाद आने वाला है वो मुझसे अधिक शक्तिशाली है मैं उसकी जूती उठाने के योग्य नहीं वो तुम्हें पवित्र आत्मा और आग से बप्तिस्मा देगा उसका सूप उसके हाथ में है वो अपना खलिहान अच्छी रीती से साफ करेगा और अपने ग्यों को तो खत्ते में कठा करेगा परंतु भूसी को उस आग में जलाएगा जो बुझने की नहीं उस समय येशु गलील से यर्दन के किनारे पर युहन्ना के पास उससे बप्तिस्मा लेने आया परंतु युहन्ना ये कहकर उसे रोखने लगा कि मुझे तेरी हाथ से बप्तिस्मा लेने की आवशक्ता है और तू मेरी पास आया है येशु ने उसको ये उत्तर दिया अभी तो ऐसा ही होने दे क्योंकि हमें इसी रीती से सब धार्मिक्ता को पूरा करना उचित है उसने उनकी बात मान ली और येशु बप्तिस्मा लेकर तुरंत पानी से उपर आया और देखो उसके लिए आखाश खुल गया और उसने परमेश्वर की आत्मा को कबूतर की नाई उतरते और अपने उपर आते देखा और ये आखाशवानी हुई ये वेरा प्रेकुत्र है जिससे में अध्यंत प्रसन्य हूँ तब उस समय आत्मा येशु को जंगल में ले गया कि इबलीस से उसकी परीक्षा हो वो चालीस दिन और चालीस रात निराहार रहा अंत में उसे भोक लगी तब परखने वाले ने पास आकर उससे कहा यदि तु परमेश्वर का पुत्र है तो कह दे कि ये पुत्थर रोठिया बन जाए उसने उतर दिया लिखा है कि मनुष्य केवल रोटी ही से नहीं परन्तु हर एक वचन से जो परमेश्वर के मुख से निकलता है जीवित रहेगा तब इबलीस उसे पवित्र नगर में ले गया और मंदिर के कंगूरे पर खड़ा किया और उससे कहा यदि तु परमेश्वर का पुत्र है तो अपने आपको नीचे गिरा दे क्योंकि लिखा है कि वो तेरे विश्वर में अपने स्वर्ग दूतों को आग्या देगा और वे तुझे हाथों हाथ उठा लेंगे कही ऐसा नहो कि तेरे पाओं में पत्थर से ठेस लगे येशो ने उससे कहा ये भी लिखा है कि तू परभू अपने परमेश्वर की परिक्षा न कर फिर शैतान उसे एक बहुत उचे पहाड पर ले गया और सारे जगत के राज्य और उनका विभव दिखा कर उससे कहा यदि दू गिर कर मुझे प्रणाम कर तो मैं या साब कुछ तुझे दे दूँगा तब येशो ने उससे कहा ये शैतान दूर हो जा क्योंकि लिखा है कि तू प्रभू अपने परमेश्वर को प्रणाम कर और केवल उसी की उपासना कर तब शैतान उसके पास से चला गया और देखो स्वर्ग दूत आकर उसकी सेवा करने लगे जब उसने ये सुना कि युहन्ना पकड़वा दिया गया तो वो गलील को चला गया वो नासरत को छोड़कर कफर नहूम में जो जील के किनारे जबूलून और नप्ताली के देश में है जाकर रहने लगा कि जो यशाय यह भविश्य द्वक्ता के द्वारा कहा गया था वो पूरा हो जबूलून और नप्ताली के देश, जील के मार्क से यर्दन के पार अन्य जातियों का गली, जो लोग अन्धकार में बैठे थे, उन्होंने बड़ी जोती देखी, और जो मृत्यु के देश और छाया में बैठे थे, उन पर जोती चमकी उस समय से येशु ने प्रचार करना और ये कहना अरंब किया, पन फिराओ, क्योंकि स्वर्ग का राज्य निकट आया है उसने गलील की जील के किनारे फिरते हुए दो भाईयों, अर्थात, शमाउन को जो पतरस कहलाता है, और उसके भाई, अंद्रियास को जील में जाल डालते देखा, वे मच्वे थे, उनसे कहा मेरे पीछे चले आओ, मैं तुमको मनुष्यों के मच्वे बनाऊंगा वे तुरंत जालों को छोड़कर उसके पीछे हो लिये, और वहां से आगे बढ़कर, उसने और दो भाईयों, अर्थात, जबदी के पुत्र याकूब, और उसके भाई, युहन्ना को अपने पिता जबदी के साथ नाव पर अपने जालों को सुधारते देखा, उन्हें भी भी बुलाया, वे तुरंत नाव और अपने पिता को छोड़कर उसके पीछे हो लिये, यीशु सारे गलील में फिरता हुआ, उनकी सभाव में उपदेश करता, और राज्य का सुसमाचार प्रचार करता, और लोगों की हर प्रकार की बीमारी और दुरबलता को दूर करता र की बीमारियों और दुखों में पड़े हुए थे, और जिन में दुश्टात्माई थी, और मिर्गी वालों और जोले के मारे हों को उसके पास लाएं, और उसने उन्हें चंगा किया, और गलील, और दिकापुलिस, और यरुशलेम, और यहूदिया से, और यर्दन के पार स भीड की भीड उसके पीछे हो ली, अध्याए पांच, वो इस भीड को देखकर पहाड पर चड़ गया, और जब बैठ गया, तो उसके चेले उसके पास आएं, और वो अपना मुख खोल कर उन्हें ये उपदेश देने लगा, धन्य है वे जो मन के दीन है, क्योंकि स्वर्ग का राज्य उनहीं का है, धन्य है वे जो शोक करते हैं, क्योंकि वे शांती पाएंगे, धन्य है वे जो नम्र हैं, क्योंकि वे प्रित्वी के अधिकारी होंगे, धन्य हैं वे जो धर्म के भूके और प्यासे हैं क्योंकि वे त्रिप्त किये जाएंगे धन्य हैं वे जो दयावंत हैं क्योंकि उन पर दया की जाएगी धन्य हैं वे जिनके मन शुद्ध हैं क्योंकि वे परमेश्वर को देखेंगे धन्य हैं वे जो मेल कराने वाले हैं क्योंकि वे परमेश्वर के पुत्र कहलाएंगे धन्य हैं वे जो धर्म के कारण सताए जाते हैं क्योंकि स्वर्क का राज्य उन्हीं का है धन्य हो तुम जब मनुष्य मेरे कारण तुम्हारी निंदा करें और सताएं और जूट बोल बोल कर तुम्हारे विरोध में सब प्रकार की बुरी बाते कहें अहनन्दित और मगन होना क्योंकि तुम्हारे लिए स्वर्ग में बड़ा फल है इसलिए कि उन्होंने उन भविश्य द्वक्ताओं को जो तुम से पहले थे इसी रीती से सताया था तुम पृत्वी के नमक हो परन्तु यदि नमक का स्वाद बिगड़ जाए तो वो फिर किस वस्तू से नमकीन किया जाएगा फिर वो किसी काम का नहीं केवल इसके की बाहर फैंका जाए और मनुश्यों के पैरों तले रौदा जाए तुम जगत की जोती हो जो नगर पहाड पर बसा हुआ है वो छिप नहीं सकता और लोग दिया जलाकर पैमाने के नीचे नहीं परन्तु दीवट पर रखते हैं तब उससे घर के सब लोगों को प्रकाश पहुँशता है उसी प्रकार तुम्हारा उजियाला मनुश्यों के सामने चमके कि वे तुम्हारे भले कामों को देख कर तुम्हारे पिता की जो स्वर्ग में हैं बढ़ाई करें ये ना समझो कि मैं व्यवस्था या भविश्य द्वक्ताओं की पुस्तकों को लोब करने आया हूँ लोब करने नहीं परन्तु पूरा करने आया हूँ क्योंकि मैं तुमसे सच कहता हूँ, कि जब तक आकाश और पृत्वी तल न जाएं, तब तक व्यवस्ता से एक मात्रा या एक बिंदू भी बिना पूरा हुए नहीं टलेगा, इसलिए जो कोई इन छोटी से छोटी आग्याओं में से किसी एक को तोड़े और वैसा ही लोगों को सिखाए, वो स्वर्क के राज्य से सबसे छोटा कहलाएगा, परंतु जो कोई उनका पालन करेगा और उन्हें सिखाएगा, वही स्वर्क के राज्य में महान कहलाएगा, क्योंकि मैं तुमसे कहता हूँ, यदि तुम्हारी धार्मिक्ता, शास्त्रियों और फरीसियों की पूर्वकाल के लोगों से कहा गया था हत्या न करना और जो कोई हत्या करे वो कचहरी में दंड के योग्य होगा परंतु मैं तुमसे ये कहता हूँ जो कोई अपने भाई पर करोध करे वो कचहरी में दंड के योग्य होगा और जो कोई अपने भाई को निकम्मा कहे वो माहसवा में दंड के योग्य होगा जो कोई कहे अरे मूर्क वो नर्क की आग के दंड के योग्य होगा इसलिए यदि तू अपनी भेंट वेदी पर लाए और वहां तू स्मरण करे कि तेरे भाई के मन में तेरी ओर से कुछ विरोध है तो अपनी भेंट वहीं वेदी के सामने छोड़ दे जाकर पहले अपने भाई से मेल कर तब आकर अपनी भेंट चड़ा जब तक तू अपने मुद्दई के साथ मार्ग ही में है उससे शिग्र मेल कर ले कहीं ऐसा ना हो कि मुद्दई तुझे हाकिम को सौपे और हाकिम तुझे सिपाई को सौप दे और तू बंदी ग्रह में डाल कहता हूँ जब तक तु कोड़ी कोड़ी भर न दे तब तक वहां से छूटने न पाएगा तुम सुन चुके हो कहा गया था व्यभिचार न करना परन्तु मैं तुमसे ये कहता हूँ यदि कोई किसी स्त्री पर कूद्रिश्टी डाले वो अपने मन में उससे व्यभिचार कर च खिलाए तो उसे निकाल कर फैंक दे क्योंकि तेरे लिए यही भला है कि तेरे अंगों में से एक नाश हो जाए और तेरा सारा शरीर नरक में न डाला जाए और यदि तेरा दाहिना हाथ तुझे ठोकर खिलाए तो उसको काट कर फैंक दे जोकि तेरे लिए यही भला है कि तेरे अंगों में से एक नाश हो जाए और तेरा सारा शरीर नरक में न डाला जाए ये भी कहा गया था जो कोई अपनी पत्नी को त्याग दे तो उसे त्याग पत्र दे परंतु मैं तुमसे ये कहता हूँ कि जो कोई अपनी पत्नी को व्यभिचार के सिवा किसी और कारण से छोड़े तो वो उससे व्यभिचार करवाता है और जो कोई उस त्यागी हुई से ब्याह करे वो व्यभिचार करता है फिर तुम सुन चुके हो कि पूर्वकाल के लोगों से कहा गया था जूटी शपत न खाना परंतु प्रभु के लिए अपनी शपत को पूरी करना परंतु मैं तुम से ये कहता हूँ कभी शपत न खाना ना तो स्वर्ख की क्योंकि वो परमेश्वर का सिंगहासन है न धर्ती की क्योंकि वो उसके पावों की चौकी है ना यरुशलेम की क्योंकि वो महराजा का नगर है अपने सिर की भी शपत न खाना क्योंकि तू एक बाल को भी ना उजला न काला कर सकता है तुम्हारी बात हा की हां या नहीं की नहीं हो जो कुछ इस से अधिक होता है वो बुराई से होता है तुम सुन चुके हो कहा गया था आँख के बदले आँख और दांथ के बदले दांथ परन्तु मैं तुमसे ये कहता हूँ, बुरे का सामना न करना परन्तु यदि कोई तेरे दाहिने गाल पर थपड मारे, उसकी और दूसरा भी फेर दे और यदि कोई तुझ पर नालिश करके तेरा कुर्ता लेना चाहे, तो उसे दोहर भी ले लेने दे जो कोई तुझे कोस भर बेगार में ले जाए, उसके साथ दो कोस चला जा जो कोई तुझसे मांगे, उसे दे, और जो तुझसे उधार लेना चाहे, उससे मुह न मोड़ तुम सुन चुके हो, कहा गया था, अपने पडोसी से प्रेम रखना, और अपने बैरी से बैर बरंतु मैं तुम से ये कहता हूँ, अपने बैरियों से प्रेम रखो, और अपने सताने वालों के लिए प्रार्थना करो जिससे तुम अपने स्वर्ग्य पिता की संतान ठहरोगे, क्योंकि वो भलों और बुरों दोनों पर अपना सूर्य उदे करता है और धर्मियों और अधर्मियों दोनों पर मेह बरसाता है क्योंकि यदि तुम अपने प्रेम रखने वालों ही से प्रेम रखो, तो तुमारे लिए क्या फल होगा क्या महसूल लेने वाले भी ऐसा ही नहीं करते, और यदि तुम केवल अपने भाईयों ही को नमस्कार करो, तो कौन सा बड़ा काम करते हो क्या अन्य जाती भी ऐसा नहीं करते, इसलिए चाहिए कि तुम सिद्ध बनो, जैसा तुम्हारा स्वर्ग्य पिता सिद्ध है सावधान रहो, तुम मनुष्यों को दिखाने के लिए अपने धर्म के काम न करो नहीं तो अपने स्वर्ग्य पिता से कुछ भी फल न पाओगे इसलिए जब तु दान करे, तो अपने आगे तुर ही न बजवा जैसा कपटी सभाओं और गलियों में करते हैं, कि लोग उनकी बढ़ाई करें मैं तुम से सच कहता हूँ, वे अपना फल पाचुके जब तू दान करे, तो जो तेरा दाहिना हाथ करता है, उसे तेरा बाया हाथ न जानने पाए कि तेरा दान गुप्त रहे, और तब तेरा पिता जो गुप्त में देखता है, तुझे प्रतिफल देगा और जब तू प्रार्थना करे, तो कप्टियों के समान न हो, क्योंकि लोगों को दिखाने के लिए सभाओं में और सडकों के मोडों पर खड़े होकर प्रार्थना करना उनको अच्छा लगता है मैं तुमसे सच कहता हूँ, वे अपना प्रतिफल पा चुके, परन्तु जब तू प्रार्थना करे, तो अपनी कोठरी में जा और द्वार बंद करके अपने पिता से जो गुप्त में हैं प्रार्थना कर, और तब तेरा पिता जो गुप्त में देखता है, तुझे प्रार्थना करते समय अन्य जातियों की नाई बकबक ना करो। क्योंकि वे समझते हैं कि उनके बहुत बोलने से उनकी सुनी जाएगी। तुम उनकी नाई न बनो, क्योंकि तुम्हारा पिता तुम्हारे मांगने से पहले ही जानता है, कि तुम्हारी क्या आवश्रक्ता है। सो तुम इस रीती से प्रार्थना किया करो, हे हमारे पिता, तु जो स्वर्ग में है, तेरा नाम पवित्र माना जाए, तेरा राज्य आए, तेरी इच्छा जैसी स्वर्ग में पूरी होती है, वैसी ही प्रिठ्वी पर भी हो, हमारी दिन भर की रोटी आज हमें दे, और जिस प्रकार हमने अपने अपराधियों को क्षमा किया है वैसी ही तू हमारे अपराधों को भी क्षमा कर और हमें परिक्षा में नला परंतु बुराई से बचा क्योंकि राज्य पराक्रम और महिमा सदा तेरे ही हैं आमीन क्योंकि यदि तुम मनुश्यों के अपराध क्षमा करोगे तो तुम्हारा स्वर्गिय पिता भी तुम्हें क्षमा करेगा और यदि तुम मनुश्यों के अपराध क्षमा न करो तो तुम्हारा पिता भी तुम्हारे अपराध क्षमा न करेगा जब तुम उपवास करो तो कपटियों की नाई तुम्हारे मुह पर उदासी न चाही रहे क्योंकि वे अपना मुह बनाए रहते हैं कि लोग उन्हें उपवासी जाने मैं तुमसे सच कहता हूँ वे अपना प्रतिफल पाचुके परन्तु जब तू उपवास करे तो अपने सिर पर तेल मल और मुह धो कि लोग नहीं परन्तु तेरा पिता जो गुप्त में है तुझे उपवासी जाने इस दशा में तेरा पिता जो गुप्त में देखता है तुझे प्रतिफल देगा अपने लिए प्रिथ्वी पर धन इकठा न करो जहां कीडा और काई बिगाडते हैं और जहां चोर सेंद लगाते और चुराते हैं अपने लिए स्वर्ग में धन इकठा करो जहां ना तो कीडा और ना काई बिगाडते हैं और जहां चोर न सेंद लगाते ना चुराते हैं क्योंकि जहां तेरा धन है, वहां तेरा मन भी लगा रहेगा, शरीर का दिया आँख है, यदि तेरी आँख निर्मल हो, तो तेरा सारा शरीर भी उजियाला होगा, परन्तु यदि तेरी आँख बुरी हो तो तेरा सारा शरीर भी अंधियारा होगा, इस कारण वो उजियाला जो तुझ में है, यदि अंधकार हो तो वो अंधकार कैसा बड़ा होगा, कोई मनुष्य दो स्वामियों की सेवा नहीं कर सकता, क्योंकि वो एक से बैर और दूसरे से प्रेम रखेगा, वो एक से मिला रहेगा और दूसरे को तुझ जानेगा, तुम परमेश्वर और धन दोनों की सेवा नहीं कर सकते, मैं तुमसे कहता हूँ अपने प्राण के लिए ये चिंता न करना कि हम क्या खाएंगे और क्या पिएंगे और ना अपने शरीर के लिए कि क्या पहनेंगे क्या भोजन से प्राण और वस्त्र से शरीर बढ़कर नहीं आकाश के पक्षियों को देखो वे ना बोते हैं न काटते हैं और ना खतों में बटोरते हैं तो भी तुम्हारा स्वर्ग्य पिता उनको खिलाता है क्या तुम उनसे अधिक मुल्य नहीं रखते तुम में कौन है ज करो जंगली सोसनों पर ध्यान करो वे कैसे बढ़ते हैं वे ना तो परिश्रम करते न काते हैं तो भी मैं तुम से कहता हूं कि सुलेमान भी अपने सारे विभव में उनमें से किसी के समान वस्त्र पहने हुए न था इसलिए जब परमेश्वर मैदान की खास को जो आज है और कल भाड में जोंकी जाएगी ऐसा वस्त्र पहनाता है तो हे अल्प विश्वासियो तुम को वो क्यों कर न पहनाएगा इसलिए तुम चिंता करके ये न कहना कि हम क्या खाएंगे या क्या पिएंगे या क्या पहनेंगे जोंकी अन्य जाती इन सब वस्तूं की खोज में रहते हैं और तुम्हारा स्वर्ग्य पिता जानता है कि तुम्हें ये सब वस्तुएं चाहिएं इसलिए पहले तुम उसके राज्य और धर्म की खोज करो तो ये सब वस्तुएं भी तुम्हें मिल जाएंगी सो कल के लिए चिंता न करो क्योंकि कल का दिन अपनी चिंता आप कर लेगा आज के लिए आज ही का दुख बहुत है दोश मत लगाओ कि तुम पर भी दोश न लगाया जाये क्योंकि जिस प्रकार तुम दोश लगाते हो उसी प्रकार तुम पर भी दोश लगाया जाएगा और जिस नाप से तुम नापते हो उसी से तुम्हारे लिए भी नापा जाएगा तू क्यूं अपने भाई की आख के तिनके को देखता है और अपनी आख का लट्था तुझे नहीं सूजता जब तेरी ही आख में लट्था है तो तू अपने भाई से कैसे कह सकता है ला मैं तेरी आख से तिनका निकाल दूँ हे कप्टी पहले अपनी आख में से लट्था निकाल ले तब तू अपने भाई की आख का तिनका भली भांती देख कर निकाल सकेगा पवित्र वस्तु कुत्तों को न दो और अपने मोती सुवरों के आगे मत डालो ऐसा न हो कि वे उन्हें पावों तले रौंदें और पलट कर तुमको फाड डालें मांगो तो तुम्हें दिया जाएगा धूंडो तो तुम पाओगे खट खटाओ तो तुम्हारे लिए खोला जाएगा क्योंकि जो कोई मांगता है उसे मिलता है जो धूंडता है वो पाता है और जो खट खटाता है उसके लिए खोला जाएगा तुम मेंसे ऐसा कौन मनुष्य है कि यदि उसका पुत्र उससे रोटी मांगे तो वो उससे पत्थर दे वो मचली मांगे तो वो उससे साप दे सो जब तुम बुरे होकर अपने बच्चों को अच्छी वस्तुएं देना जानते हो तो तुम्हारा स्वर्गिय पिता अपने मांगने वालों को अच्छी वस्तुएं क्यों ना देगा इस कारण जो कुछ तुम चाहते हो कि मनुष्य तुम्हारे साथ करें तुम भी उनके साथ वैसाही करो क्योंकि व्यवस्था और भविश्य द्वक्ताओं की शिक्षा यही है सकेत भाटक से प्रवेश करो क्योंकि चोड़ा है वो भाटक और चाकल है वो मार्ग जो विनाश को पहुँचाता है और बहुतेरे हैं जो उससे प्रवेश करते हैं क्योंकि सकेत है वो फाटक और सकरा है वो मार्ग जो जीवन को पहुँचाता है और थोड़े हैं जो उसे पाते हैं जूटे भविश्य द्वक्ताओं से सावधान रहो, जो भेडों के भेश में तुम्हारे पास आते हैं, परन्तु अंतर में फारने वाले भेडिये हैं, उनके फलों से तुम उन्हें पहचान लोगे क्या लोग जाडियों से अंगूर या उट कटारों से अंजीर तोड़ते हैं, इसी प्रकार हर एक अच्छा पेड अच्छा फल लाता है, और निकम्मा पेड बुरा फल लाता है अच्छा पेड बुरा फल नहीं ला सकता, और निकम्मा पेड अच्छा ला सकता है, जो पेड अच्छा फल नहीं लाता, वो काटा और आग में डाला जाता है सो उनके फलों से तुम उन्हें पहचान लोगे, जो मुझे हे प्रभू, हे प्रभू कहता है, उनमें से हर एक स्वर्ग के राज्य में प्रवेश न करेगा परन्तु वही जो मेरे स्वर्गिय पिता की च्छा पर चलता है, उस दिन बहुद तेरे मुझ से कहेंगे हे प्रभू, हे प्रभू, क्या हमने तेरे नाम से भविश्य द्वानी नहीं की और तेरे नाम से दुष्टात्माओं को नहीं निकाला और तेरे नाम से बहुत अचंभे के काम नहीं किये तब मैं उनसे खुल कर कह दूँगा मैंने तुम को कभी नहीं जाना हे कुकर्म करने वालो मेरे पास से चले जाओ इसलिए जो कोई मेरी ये बाते सुनकर उन्हें मानता है वो उस बुद्धिमान मनुष्य की नाई ठहरेगा जिसने अपना घर चट्टान पर बनाया और मेह बर्सा और बाड़े आई और आधिया चली और उस घर पर टक्करे लगी परन्तु वो नहीं गिरा क्योंकि उसकी नेव चट्टान पर डाली गई थी परन्तु जो कोई मेरी ये बाते सुनता है और उन पर नहीं चलता वो उस निर्बुद्धी मनुष्य की नाई ठहरेगा जिसने अपना घर बालू पर बनाया और मेह बर्सा और बाड़े आई और आधिया चली और उस घर पर टक्करे लगी और वो गिरकर सत्यानाश हो गया रह चुका तो ऐसा हुआ कि भीड उसके उपदेश से चकित हुई क्योंकि वो उनके शास्त्रियों के समान नहीं परन्तु अधिकारी की नाई उन्हें उपदेश देता था जब वो उस पहार से उत्रा तो एक बड़ी भीड उसके पीछे हो ली और देखो एक कोड़ी ने पार्स आकर उसे प्रणाम किया और कहा हे प्रभु यदि तू चाहे तो मुझे शुद्ध कर सकता है यीशु ने हाथ बढ़ा कर उसे चुआ और कहा मैं चाहता हूँ तू शुद्ध हो जा और तुरंत वो कोड़ से शुद्ध हो गया यीशु ने उससे कहा देख किसी से न कहना परंतु जाकर अपने आपको याजक को दिखला और जो चड़ावा मूसा ने ठहराया है उसे चड़ा ताकि उनके लिए गवाही हो और जब वो कफर नहूम में आया तो एक सूबेदार ने उसके पास आकर उससे बिनती की की हे प्रभू मेरा सेवक घर में जोले का मारा बहुत दुखी पड़ा है उसने उससे कहा मैं आकर उसे चंगा करूँगा सूबेदार ने उत्तर दिया की हे प्रभू मैंस योगे नहीं की तु मेरी चट के तले आए पर केवर मुख से कह दे तो मेरा सेवक चंगा हो जाएगा क्योंकि मैं भी पराधीन मनिश्य हूँ और सिपाई मेरे हाथ में है जब एक से कहता हूँ जा तो वो जाता है और दूसरे को आ तो वो आता है और अपने दास से कहता हूँ ये कर तो वो करता है ये सुनकर येशु ने अचमपा किया और जो उसके पीछे आ रहे थे उनसे कहा मैं तुमसे सच कहता हूँ मैंने इसराइल में भी ऐसा विश्वास नहीं पाया मैं तुमसे ये भी कहता हूँ कि बहुतेरे पूर्व और पश्चिम से आकर इबराहिम और इसहाक और याकूब के साथ स्वर्क के राज्य में बैठेंगे परन्तु राज्य के संतान बाहर अंध्यारे में डाल दिये जाएंगे वहां रोना और दांत पीसना होगा येशु ने तब सूबेदार से कहा जा जैसा तेरा विश्वास है वैसा ही तेरे लिए हो और उसका सेवक उसी घड़ी चंगा हो गया और येशु ने पतरस के घर में आकर उसकी सास को जवर में पड़ी देखा उसने उसका हाथ छुआ और उसका जवर उतर गया और वो उठकर उसकी सेवा करने लगी जब संत्या हुई तब वो उसके पास बहुत से लोगों को लाए जिनमें दुश्ट आत्माई थी उसने उन आत्माओं को अपने वचन से निकाल दिया और सब बिमारियों को जंगा किया कि जो वचन यशाया भविश्य द्वक्ता के द्वारा कहा गया था वो पूरा हो उसने आप हमारी दुर्बलताओं को ले लिया और हमारी बीमारियों को उठा लिया यशू ने अपने चारों ओर एक बड़ी भीड देखकर उस पार जाने की आज्या दी और एक शास्त्री ने पास आकर उससे कहा हे गुरू जहां कहीं तु जाएगा मैं तेरे पीछे पीछे हो लूँगा यशू ने उससे कहा लोमणियों के भट और आकाश के पक्षियों के बसेरे होते हैं परन्तु मनुष्य के पुत्र के लिए सिरधरने की भी जगा नहीं है एक और चेले ने उससे कहा हे प्रभू मुझे जाने दे कि पहले अपने पिता को गाड़ दूं यशू ने उससे कहा तू मेरे पीछे हो ले और मुर्दों को अपने मुर्दे गाड़ने दे जब वो नाव पर चड़ा तो उसके चेले उसके पीछे हो लिए और देखो जील में एक ऐसा बड़ा दूफान उठा कि नाव लहरों से ढपने लगी और वो सो रहा था तब उन्होंने पास आकर उसे जगाया और कहा ए प्रभू हमें बचा हम नाश हुए जाते हैं उसने उनसे कहा ए अल्प विश्वासियों क्यों डरते हो तब उसने उठकर आंधी और पानी को डाटा और सब शान्त हो गया और लोग अचमभा करके कहने लगे की आज्या मानते हैं जब वो उस पार गद्रेनियों के देश में पहुंचा तो दो मनुष्य जिनमें दुश्टात्माएं थी कबरों से निकलते हुए उसे मिले वो इतने प्रचंड थे कि कोई उस मार्ग से जा नहीं सकता था और देखो उन्होंने चिल्ला कर कहा ए परवेशन के पुत्रे अमरे तुसे क्या कब क्यों समय से पहले अमें धुखते नहीं यहां आया है उनसे कुछ दूर बहुत से सुवरों का एक जुंड चर रहा था दुश्टात्माओं ने उससे यह कहकर बिनती की कि यदि तू हमें निकलता है तो सुवरों के जुंड में भेज दे उसने उनसे कहा जाओ वे निकलकर सुवरों में बैठ गए और देखो सारा जुंड कडाड़े पर से जपटकर पानी में जागिरा और दूब मरा चरवाहे भागे और नगर में जाकर यह सब बातें और जिनमें दुश्ट आत्माई थी उनका सारा हाल सुनाया और देखो सारे नगर के लोग यीशू से भेंट करने को निकल आए और उसे देखकर बिनती की हमारे सिवानों से पाहर निकल जाओ अध्याय नौ फिर वो नाव पर चढ़कर पार गया और अपने नगर में आया और देखो कई लोग एक जोले के मारे हुए को खाट पर रखकर उसके पास लाए यीशू ने उनका विश्वास देखकर उस जोले के मारे हुए से कहा हे पुत्र धाडस बान तेरे पाप ख्षमा हुए और देखो कई शास्त्रियों ने सोचा के ये तो परमेश्वर की निंदा करता है यीशू ने उनके मन की बाते मालूम करके कहा तुम लोग अपने मन में बुरा विचार क्यों कर रहे हो सहज क्या है ये कहना कि तेरे पाप ख्षमा हुए या ये कहना कि उठ और चल फिर परन्तु ये इसलिए है कि तुम जान लो कि मनुष्य के पुत्र को पृत्वी पर पाप ख्षमा करने का अधिकार है उसने जोले के मारे हुए से कहा उठ अपनी खाट उठा और अपने घर चला जा वो उठकर अपने घर चला गया लोग ये देखकर डर गए और परमेश्वर की महिमा करने लगे जिसने मनुष्यों को ऐसा अधिकार दिया है वहां से आगे बढ़कर हीश्यों ने मत्ती नाम एक मनुष्य को महसूल की चौकी पर बैठा देखा उसने उससे कहा मेरे पीछे हो ले वो उठकर उसके पीछे हो लिया और जब वो घर में भोजन करने के लिए बैठा तो बहुतेरे महसूल लेने वाले और पापी आकर हीश्यों और उसके चेलों के साथ खाने बैठे ये देखकर फरीशियों ने उसके चेलों से कहा तुमारा गुरू महसूल लेने वालों और पापियों के साथ क्यों खाता है उसने ये सुनकर उनसे कहा वैद्य की आविशक्ता भले चंगों को नहीं, परंतु बीमारों को होती है। तुम जाकर इसका अर्थ सीख लो कि मैं बलिदान नहीं, परंतु दया चाहता हूँ, क्यूंकि मैं धर्मियों को नहीं, परंतु पापियों को बुलाने आया हूँ। तब यूहन्ना के चेलों ने उसके पास आकर कहा, क्या कारण है कि हम और फरीशी इतना उपवास करते हैं पर तेरे चेले नहीं करते हैं। यीशु ने उनसे कहा, क्या बराती जब तक दुलहा उनके साथ है शोक कर सकते हैं। पर वे दिन आएंगे जब दुलहा उनसे अलग किया जाएगा, उस समय वे उपवास करेंगे। कोरे कपडे का पैवंद पुराने पहिरावन पर कोई नहीं लगाता, क्योंकि नया पैवंद पहिरावन से कुछ और खीच लाता है, और वो अधिक फट जाता है। और नया दाखरस पुरानी मश्कों में नहीं भरते हैं, क्योंकि ऐसा करने से मश्के फट जाती हैं, और दाखरस बह जाता है, और मश्के नाश हो जाती हैं। नया दाखरस नई मश्कों में भरते हैं, और वे दोनों बची रहती हैं। वो उनसे ये बाते कर ही रहा था कि देखो एक सरदार ने आकर उसे प्रणाम किया और कहा मेरी पुत्री अभी मरी है पर तु चल कर अपना हाथ उस पर रख तो वह जिवित हो जाएगी येशू उठकर अपने चेलों समेत उसके पीछे हो लिया और देखो एक स्त्री ने जिसके बारा वर्ष से लहु बहता था उसके पीछे से आकर उसके वस्त्र के आचल को चूलिया क्योंकि वो अपने मन में कहती थी कि यदि मैं उसके वस्त्र को ही जूलूंगी तो तो चंगी हो जाऊंगी येशू ने फिरकर उसे देखा और कहा पुत्री डाडस बांध तेरे विश्वास ने तुझे चंगा किया है वो स्त्री चंगी हो गई जब हीशू उस सर्दार के घर में पहुंचा उसने बांसली बजान वालों और भीड को हुलड मचाते देखा उसने उनसे कहा हच जाओ लड़की मरी नहीं पर सोती है इस पर वो उसकी हसी करने लगे जब भीड निकाल दी गई तो उसने भीतर जाकर लड़की का हाथ पकड़ा और वो जी उठी और इस बात की चर्चा उस सारे देश में फैल जब यीशू वहां से आगे बढ़ा तो दो अंधे उसके पीछे ये पुकारते हुए चले हे दाउद की संतान हम पर दया कर जब वो घर में पहुचा तो वो अंधे उसके पास आए यीशू ने उनसे कहा क्या तुम्हें विश्वास है कि मैं ये कर सकता हूँ उन्हों ने उ उन्हें चिता कर कहा साफधान कोई इस बात को न जाने पर उन्होंने निकल कर सारे देश में उसका यश भैला दिया जब वे बाहर जा रहे थे तो देखो लोग एक गूंगे को जिसमें दुश्टात्मा थी उसके पास लाए और जब दुश्टात्मा निकाल दी गई तो ग यह तो दुश्टात्मा के सरदार की सायता से दुश्टात्मा को निकालता है और येशू सब नगरों और गाओं में फिरता रहा और उनकी सभाओं में उपदेश करता और राज्य का सुसमाचार प्रचार करता और हर प्रकार की बीमारी और दुरबलता को दूर करता रहा जब उसने भीड को देखा तो उसको लोगों पर तरसाया क्योंकि वे उन भीडों की नाई जिनका कोई रखबाला ना हो फ्याकुल और भटके हुए से थे तब उसने अपने चेलों से कहा पक्के खेत तो बहुत हैं पर मजदूर थोड़े हैं इसलिए खेत के स्वामी से विनती करो कि वो अपने खेत काटने के लिए मजदूर भेज़ दे अध्याय दस फिर उसने अपने बारह चेलों को पास बुलाकर उन्हें अशुध आत्माओं पर अधिकार दिया कि उन्हें निकालें और सब प्रकार की बीमारियों और सब प्रकार की दुरबलताओं को दूर करें बारह प्रेतियों के नाम ये हैं उसे पकड़वा भी दिया इन बारहों को येशु ने ये आग्या दे कर भेजा कि अन्य जातियों की ओर न जाना और सामरियों के किसी नगर में प्रवेश न करना परन्तु इसराइल के घराने ही की खोई हुई भेडों के पास जाना चलते चलते प्रचार कर कहो स्वर्ग का राज्य निकट आ गया है बीमारों को चंगा करो मरे हुओं को जिलाओ कोडियों को शुद्ध करो दुष्टात्माओं को निकालो तुमने सेंत मेंत पाया है सेंत मेंत दो अपने पटुकों में न सोना न रूपा और न तामा रखना मार्ग के लिए न जोली रखो न दो कुर्ते न जूते और न लाठी लो क्योंकि मजदूर को उसका भोजन मिलना चाहिए जिस किसी नगर या गाओं में जाओ पता लगाओ कि वहां कौन योग्य है जब तक वहां से न निकलो उसी के यहां रहो और घर में प्रवेश करते हुए उसको आशीश देना यदि उस घर के लोग योग्य होंगे तो तुम्हारा कल्यान उन पर पहुँचेगा परन्तु यदि वे योग्य न हों तो तुम्हारे पास लोट आएगा जो कोई तुमें ग्रहन न करे और तुम्हारी बातें न सुने उस घर या उस नगर से निकलते हुए अपने पाओं की धूल जाड डालो मैं तुमसे सच कहता हूँ न्याय के दिन उस नगर की दशा से सदोम और अमोरा के देश की दशा अधिक सहने योग्य होगी देखो मैं तुम्हें भेडों की नाई भेडियों के बीच में भेचता हूँ सो सांपों की नाई बुद्धीमान और कबूत्रों की नाई भोले बनो परंतु लोगों से सावधान रहो क्योंकि वे तुम्हें महा सभाओं में सौंपेंगे और अपनी पंचायतों में तुम्हें कोडे मारेंगे तुम मेरे लिए हाकिमों और राजाओं के सामने उन पर और अन्य जातियों पर गवाह होने के लिए पहुँचाए जाओगे जब वे तुम्हें पकड़वाएं तो ये चिंता न करना कि हम किस रीती से या क्या कहेंगे क्योंकि जो कुछ तुमको कहना होगा वो उसी घड़ी तुम्हें बता दिया जाएगा क्योंकि बोलने वाले तुम नहीं हो परन्तु तुम्हारे पिता का आत्मा तुम में बोलता है भाई भाई को और पिता पुत्र को घात के लिए सौपेंगे और बच्चे माता पिता के विरोध में उठकर उन्हें मरवा डालेंगे मेरे नाम के कारण सब लोग तुमसे बैर करेंगे पर जो अंत तक धीरज धरे रहेगा उसी का उध्धार होगा जब वे तुम्हें एक नगर में सताएं तो दूसरे को भाग जाना मैं तुमसे सच कहता हूँ तुम इसराइल के सब नगरों में न फिर चुकोगे कि मनुष्य का बुद्र आ जाएगा चेला अपने गुरू से बड़ा नहीं और नदास अपने स्वामी से चेले का गुरू के और दास का स्वामी के बराबर होना ही बहुत है जब उन्होंने घर के स्वामी को शैतान कहा तो उसके घरवालों को या ना कहेंगे सो उनसे मत डरना क्योंकि कुछ ढपा नहीं जो खोला न जाएगा और न कुछ छिपा है जो जाना न जाएगा जो मैं तुमसे अंधियारे में कहता हूँ उसे उजियाले में कहो और जो कानो कान सुनते हो उसे कोठों पर से प्रचार करो जो शरीर को घात करते हैं पर आत्मा को घात नहीं कर सकते उनसे मत डरना पर उसी से डरो जो आत्मा और शरीर दोनों को नरक में नाश कर सकता है क्या पैसे में दो गरईयें नहीं बिक्ती तो भी तुम्हारे पिता की इच्छा के बिना उन में से एक भी भूमी पर नहीं गिर सकती तुम्हारे सिर के बाल भी गिने हुए है इसलिए धरो नहीं तुम बहुत गुरईयों से बढ़कर हो, जो कोई मनुष्यों के सामने मुझे मान लेगा, उसे मैं भी अपने स्वर्गिय पिता के सामने मान लूँगा, पर जो कोई मनुष्यों के सामने मेरा इनकार करेगा, उसका मैं भी अपने स्वर्गिय पिता के सामने इनकार करूँगा ये ना समझो कि मैं पृत्वी पर मिलाप कराने को आया हूँ मैं मिलाप कराने को नहीं पर तलवार चलवाने आया हूँ मैं तो आया हूँ कि मनुष्य को उसके पिता से और बेटी को उसकी मा से और बहु को उसकी सास से अलग कर दूँ मनुष्य के बैरी उसके घर ही के लोग होंगे जो माता या पिता को मुझसे अधिक प्रिय जानता है वो मेरे योग्य नहीं और जो बेटा या बेटी को मुझसे अधिक प्रिय जानता है वो मेरे योग्य नहीं और जो अपना क्रूस लेकर मेरे पीछे न चले वो मेरे योग्य नहीं जो अपने प्राण बचाता है वो उसे खोएगा और जो मेरे कारण अपना प्राण खोता है वो उसे पाएगा जो तुमें ग्रहन करता है वो मुझे ग्रहन करता है और जो मुझे ग्रहन करता है वो मेरे भेजने वाले को ग्रहन करता है जो भविश्य द्वक्ता को भविश्य द्वक्ता जानकर ग्रहन करे वो भविश्य द्वक्ता का बदला पाएगा और जो धर्मी जानकर धर्मी को ग्रहन करे वो धर्मी का बदला पाएगा जो कोई इन छोटों में से एक को चेला जानकर केवल एक कटोरा ठंडा पानी भिलाए, मैं तुमसे सच कहता हूँ, वो किसी रीती से अपना प्रतिफल न खोएगा। जब हीशु अपने बारह चेलों को आग्या दे चुका, तो वो उनके नगरों में उपदेश और प्रचार करने को वहां से चला गया। यूहन्ना ने बंदी ग्रह में मसीह के कामों का समाचार सुनकर अपने चेलों को उससे ये पूछने भेजा कि क्या आने वला तु ही है या हम दूसरे की बाट जो हैं। जब वे वहां से चल दिये तो यूहन्ना के विशय में लोगों से कहने लगा तुम जंगल में क्या देखने गए थे? क्या हवा से हिलते हुए सरकंडे को? फिर तुम क्या देखने गए थे? क्या कोमल वस्त्र पहिने हुए मनुष्य को? देखो जो कोमल वस्त्र पहिनते हैं, वे राजभवनों में रहते हैं, फिर क्यों गए थे? क्या किसी भविश्य द् तुमसे कहता हूँ वरन भविश्य दवक्ता से भी बड़े को ये वही है जिसके विषय में लिखा है देख मैं अपने दूत को तेरे आगे भेजता हूँ जो तेरे आगे तेरा मार्ग तयार करेगा मैं तुमसे सच कहता हूँ जो स्त्रियों से जन्मे हैं उनमे से युहन्ना बप्तिस्मा देने वाले से कोई बड़ा नहीं हुआ पर जो स्वर्ग के राज्य में छोटे से छोटा है वो उससे बड़ा है युहन्ना बप्तिस्मा देने वाले के दिनों से अब तक स्वर्ग के राजे पर जोर होता रहा है और बलवान उसे छीन लेते हैं युहन्ना तक सारे भविश्यद वक्ता और व्यवस्था भविश्यद वानी करते रहे और चाहो तो मानों एलिया जो आने वाला था वो यही है जिसके सुनने के कान हो वो सुन ले मैं इस समय के लोगों की उपमा किस से दूँ वे उन बालकों के समान हैं जो बाजारों में बैठे हुए एक दूसरे से पुकार कर कहते हैं हमने तुमारे लिए बांसली बजाई और तुम ना नाचे हमने विलाप किया और तुमने च्छाती नहीं पीटी क्योंकि युहन्ना न खाता आया और न पीता और वे कहते हैं कि उसमें दुष्टात्मा है मनुष्य का पुत्र खाता पीता आया और वे कहते हैं देखो पेटू प्यक्कड मनुश्य, महसूल लेने वालों और पापियों का मित्र, पर ज्यान अपने कामों से सच्चा ठहराया गया है। तब वो उन नगरों को उलाहना देने लगा, जिन में उसने बहुतेरे सामर्थ के काम किये थे, क्योंकि उन्होंने अपना मन नहीं फिराया था। सूर और सैदा की दशा अधिक सहने योग्य होगी। और हे कफर नहूं, क्या तू स्वर्ग तक उचा किया जाएगा? तू तो अधो लोग तक नीचे जाएगा, जो सामर्थ के काम तुझ में किये गए हैं, यदि सदोम में किये जाते, तो वो आज तक बना रहता। पर मैं तुम से कहता हूँ, न्याय के दिन तेरी दशा से सदोम के देश की दशा अधिक सहने योग्य होगी। उसी समय येशू ने कहा, हे पिता, स्वर्ग और प्रिथ्वी के प्रभू, तेरा मैं धन्यवात करता हूँ, कि तुने इन बातों को ग्यानियों और समझदारों से छिपा रखा और बालकों पर प्रगट किया है, हाँ, हे पिता, क्योंकि तुझे यही अच्छा लगा, मेरे पिता ने मुझे सब और कोई पुत्र को नहीं जानता, केवल पिता, और कोई पिता को नहीं जानता, केवल पुत्र और वो जिस पर पुत्र उसे प्रकट करना चाहे, हे सब ठके और बोज से दबे हुए लोगों, मेरे पास आओ, मैं तुमें विश्राम दूँगा, मेरा जुआ अपने ऊपर कि मेरा जुआ सहज और मेरा बोज हलका है, अध्याय बारह, उस समय येश्व विश्राम के दिन, खेतों में से होकर जा रहा था, और उसके चेलों को भूख लगी, सो वे बाले तोड़ तोड़ कर खाने लगे, फरीसियों ने ये देख कर येश्व से कहा, देख, तेरे चेले वो काम कर रहे हैं, जो विश्राम के दिन करना उचित नहीं, उसने उनसे कहा, क्या तुमने नहीं पड़ा, कि दाउद ने, जब वो और उसके साथ ही भूखे हुए, तो क्या किया, वो परमेश्वर के घर में गया, और भेंट की रोटियां खाई, जिने खाना न तो उसे और ना उसके साथियों को, पर केवल याजकों को उचित था, या तुमने विवस्था में नहीं पड़ा, कि याजक विश्राम के दिन मंदिर में, विश्राम के दिन की विधी को तोड़ने पर भी निर्दोश ठहरते हैं, पर मैं तुम से कहता हूँ, यहां वो है, जो मंदिर से भी बड़ा है, यदि तुम इसका अर्थ जानते कि मैं दया से प्रसन्न हूँ, बलिदान से नहीं, तो तुम निर्दोश को दोशी न ठहराते, मनुष्य का पुत्र तो विश्राम के दिन का भी प्रभू है, वहां से चलकर वो उनकी सभा के घर में आया और देखो, एक मनुष्य था, जिसका हाथ सूखा हुआ था, और उन्होंने उस पर दोश लगाने के लिए उससे पूछा, कि क्या, सब के दिन चंगा करना उचीत है? उसने उनसे कहा, तुम में ऐसा कौन है, जिसकी एक ही भेड हो, और वो सब्द के दिन गड़े में गिर जाए, तो वो उसे पकड़ कर ना निकाले, मनुष्य का मुल्य भेड से कितना बढ़ कर है, इसलिए सब्द के दिन भलाई करना उचित है, तब उसने उस मनुष्य से कह अपना हाथ बढ़ा, उसने बढ़ाया, और वो फिर दूसरे हाथ की नाई अच्छा हो गया, तब फरीसियों ने बाहर जाकर येशू के विरोध में सम्मति की, कि उसे किस प्रकार नाश करें, ये जानकर येशू वहां से चला गया, और बहुत लोग उसके पीछे हो लिये, और उसने सब को जंगा किया, और उन्हें चिताया कि उसे प्रकट न करें, कि जो वचन यशा या भविश्य द्वक्ता के द्वारा कहा गया था, वो पूरा हो, कि देखो, ये मेरा सेवत है, जिसे मैंने चुना है, मेरा प्रिय, जिससे मेरा मन प्रसन्न है, मैं अपना आत्म उस पर डालूंगा, और वो अन्य जातियों को न्याय का समाचार देगा, वो न जगडा करेगा, और न धूम मचाएगा, और न बाजारों में कोई उसका शब्द सुनेगा, वो कुछले हुए सरकंडे को न तोडेगा, और धूमा देती हुई बत्ती को न बुझाएगा, ज जब तक न्याय को प्रबल न कराए, और अन्य जातियां उसके नाम पर आशा रखेंगी, तब लोग एक अंधे गुंगे को जिसमें दुष्टात्मा थी, उसके पास लाए और उसने उसे अच्छा किया, और वो गुंगा बोलने और देखने लगा, इस पर सब लोग चकित ह कर कहने लगे, ये क्या दवत के संतान है? परंतु फरीसियों ने कहा, ये तो दुष्टात्माओं के सरदार शैतान की सहायता के बिना, दुष्टात्मा को नहीं निकालता, उसने उनके मन की बात जानकर उनसे कहा, जिस किसी राज्य में फूट होती है, वो उजड जाता है, और कोई नगर या घराना जिसमें फूट होती है, बनाना रहेगा, और यदि शैतान ही शैतान को निकाले, तो वो अपना ही विरोधी हो गया है, फिर उसका राज्य क्यों कर बना रहेगा? और यदि मैं शैतान की सहायता से दुष्टात्माओं को निकालता हूँ, तो तुम मेश्वर का राज्य तुमारे पास आ पहुचा है। कोई मनुष्य किसी बलवंत के घर में घुसकर उसका माल कैसे लूट सकता है। जब तक कि पहले उस बलवंत को न बांध ले और तब वो उसका घर लूट लेगा। जो मेरे साथ नहीं वो मेरे विरोध में है और जो मेरे साथ नहीं बटोरता वो बिथराता है। इसलिए मैं तुम से कहता हूँ मनुष्य का सब प्रकार का पाप और निंदा क्षमा की जाएगी पर आत्मा की निंदा क्षमा न की जाएगी। जो कोई मनुष्य के पुत्र के विरोध में कोई बात करेगा, उसका ये अपराद क्षमा किया जाएगा. परंतु जो कोई पवित्र आत्मा के विरोध में कुछ कहे, उसका अपराद न तो इस लोक में और न परलोक में क्षमा किया जाएगा. यदि पेड को अच्छा कहो तो उसके फल को भी अच्छा कहो या पेड को निकम्मा कहो तो उसके फल को भी निकम्मा कहो क्योंकि पेड फल ही से पहचाना जाता है हे साप के बच्चो तुम बुरे होकर क्यों कर अच्छी बात कह सकते हो क्योंकि जो मन में भरा है वही मुह पर आता है भला मनुष्य मन के भले भंडार से भली बाते निकालता है और बुरा मनुष्य बुरे भंडार से बुरी बाते निकालता है और मैं तुमसे कहता हूँ कि जो भी निकम्मी बातें मनुष्य कहेंगे न्याय के दिन एक एक बात का लेखा देंगे क्योंकि तू अपनी बातों के कारण निर्दोश और अपनी बातों ही के कारण दोशी ठहराया जाएगा इस पर कितने शास्त्रियों और फरीसियों ने उससे कहा हे गुरू हम तुसे एक चिन देखना चाहते हैं उसने उत्तर दिया कि इस युक के बुरे और व्यभिचारी लोग चिन ढूंटते हैं परन्तु युनुस भविश्य द्वक्ता के चिन को छोड़ कोई और चिन उनको न दिया जाएगा युनुस तीन रात दिन जल जन्तु के पेट में रहा वैसे ही मनुष्य का पुत्र तीन रात दिन प्रिच्वी के भीतर रहेगा नीनवे के लोग नियाय के दिन इस युक के लोगों के साथ उठकर उन्हें दोशी ठहराएंगे क्योंकि उन्होंने युनुस का प्रचार सुनकर मन फिराया और देखो, यहां वो है जो युनुस से भी बढ़ा है दक्षिन की रानी नियाय के दिन इस युक के लोगों के साथ उठकर उन्हें दोशी ठहराएगी क्योंकि वो सुलेमान का ग्यान सुनने के लिए पृत्वी की छोड से आई और देखो यहां वो है जो सुलेमान से भी बड़ा है जब अशुद्ध आत्मा मनुष्य में से निकल जाती है तो सूखी जगहों में विश्राम ढूंटती फिरती है और जब नहीं पाती तब वो कहती है मैं अपने उसी घर में जहां से निकली थी लोट जाऊंगी वो आकर उसे सूना ज़ाडा बुहारा और सजा सजाया पाती है तब वो जाकर अपने से और बुरी साथ आत्माओं को अपने साथ ले आती है और वे उसमें पैठ कर वहां वास करती है और उस मनुष्य की पिछली दशा पहले से भी बुरी हो जाती है इस युक के बुरे लोगों की दशा भी ऐसी ही होगी जब वो भीर से बाते कर ही रहा था तो देखो उसकी माता और भाई बाहर खड़े थे और उससे बात करना चाहते थे किसी ने उससे कहा देख तेरी माता और तेरे भाई बाहर खड़े हैं और तुछ से बात करना चाहते हैं ये सुन उसने कहने वाले को उत्तर दिया कौन है मेरी माता और कौन है मेरे भाई और अपने चेलों की ओर अपना हाथ बढ़ा कर कहा मेरी माता और मेरे भाई ये है क्योंकि जो कोई मेरे स्वर्गिय पिता की इच्छा पर चले वही मेरा भाई और बहन और माता है अध्याय तेरह उसी दिन येशु घर से निकल कर जील के किनारे जा बैठा और उसके पास ऐसी बड़ी भीड इकठी हुई कि वो नाव पर चड़ गया और सारी भीड किनारे पर खाड़ी रही और उसने उनसे द्रिश्टान्तों में बहुत सी बाते कही उसने कहा एक बोने वाला बीज बोने निकला बोते समे कुछ मार्क के किनारे गिरे और पक्षियों ने आकर उन्हें चुग लिया कुछ पतरीली भूमी पर गिरे जहां उन्हें मिट्टी न मिली और गहरी मिट्टी न मिलने के कारण वे जल्द उगाए पर सूरज निकलने पर वे जल गए और जड ना पकड़ने से सूख गए कुछ ज़ाड़ीों में गिरे और जाडियों ने बढ़कर उन्हें दवा डाला पर कुछ अच्छी भूमी पर गिरे और फल लाए कोई सौ गुना, कोई साथ गुना, कोई तीस गुना, जिसके कान हो वो सुन ले और चेलों ने पास आकर उससे कहा तु उनसे द्रिष्टान्तों में क्यों बाते करता है? उसने उत्तर दिया तुमको स्वर्ग के राज्य भेदों की समझ दी गई है, पर उनको नहीं क्यूंकि जिसके पास है, उसे दिया जाएगा और उसके पास बहुत हो जाएगा पर जिसके पास कुछ नहीं है, उससे जो कुछ उसके पास है, वो भी ले लिया जाएगा मैं उनसे द्रिष्टान्तों में इसलिए बातें करता हूँ कि वे देखते हुए नहीं देखते, और सुनते हुए नहीं सुनते, और नहीं समझते और उनके विशे में यशया की भविष्यद्वानी पूरी होती है कि तुम कानों से तो सुनोगे पर समझोगे नहीं, और आखों से तो देखोगे, पर तुमें नसुझेगा, क्योंकि इन लोगों का मन मोटा हो गया है और वे कानों से उंचा सुनते हैं और उन्होंने अपनी और फिर जाएं, और मैं उन्हें चंगा करूँ, पर धन्य हैं तुमारी आखें कि वे देखती हैं, और तुमारे कान की सुनते हैं, क्युकि मैं तुम से सच कहता हूँ, कि बहुत भविश्यद वकताओं ने और धर्मियों ने चाहा कि जो बाते तुम देखते हो, देखें, पर और जो बाते तुम सुनते हो, सुने, पर न सुनी, सो तुम बोने वाले का दृष्टांत सुनो। जो कोई राज्ये का वचन सुनकर नहीं समझता, उसके मन में जो कुछ बोया गया था, उसे वो दुष्ट आकर छीन ले जाता है। ये वो है, जो मार्ग के किनारे बोया गया था, और जो पत्रीली भूमी पर बोया गया, ये वो है, जो वचन सुनकर तुरंत आनंद के साथ मान लेता है, पर अपने में जड़ना पकड़ने के कारण, वो थोड़े ही दिन का है, और जब वचन के कारण कलेश या उपद्रव हो जो जाडियों में बोया गया, ये वो है, जो वचन को सुनता है, पर इस संसार की चिंता और धन का धोका वचन को दबाता है, और वो फल नहीं लाता, जो अच्छी भूमी में बोया गया, ये वो है, जो वचन को सुनकर समझता है, और फल लाता है, कोई सौ गुना, कोई जात दिया कि उसने उनसे कहा ये किसी बैरी का काम है दासों ने उससे कहा क्या तेरी इच्छा है कि हम जाकर उनको बटोर ले उसने कहा ऐसा नहीं नहो कि जंगली दाने के पौधे बटोरते हुए उनके साथ गेहूं भी उखाड़ लो कटनी तक दोनों को एक साथ बढ़ने दो और कटनी के समय मैं काटने वालों से कहूंगा पहले जंगली दाने के पौधे बटोर कर जलाने के लिए उनके गठे बांद लो और गेहूं को मेरे खत्ते में इकठा करो उसने उन्हें एक और दिश्टांत दिया स्वर्क का राजय राई के एक दाने के समान है जिसे किसी मनुष्य ने लेकर अपने खेत में बो दिया वो सब बीजों से छोटा तो है पर जब बढ़ जाता है तब सब सागपात से बढ़ा होता है और ऐसा पेड़ हो जाता है कि आकाश के पक्षी आकर उसकी डालियों पर बसेरा करते है उसने एक और दिश्टांत उन्हें सुनाया स्वर्क का राजय खमीर के समान है जिसको किसी स्त्री ने लेकर तीन पसेरी आटे में मिला दिया और होते होते वो सब खमीर हो गया ये सब बाते येशु ने दिश्टांतों में लोगों से कही और बिना दिश्टांत वो उनसे कुछ न कहता था कि जो वचन भविश्य द्वक्ता के द्वारा कहा गया था वो पूरा हो कि मैं दिश्टांत कहने को अपना मूह खोलूंगा उन बातों को जो जगत की उत्वत्ति से गुप्त रही हैं प्रकट करूंगा तब वो भीड को छोड़ कर घर में आया और उसके चेलों ने उसके पास आकर कहा खेत के जंगली दाने का दिश्टांत हमें समझा दें उसने उनको उत्तर दिया कि अच्छे बीज का बोने वाला मनुश्य का पुत्र है खेत संसार है अच्छा बीज राज्य के संतान और जंगली बीज दुष्ट के संतान है जिस बैरी ने उनको बोया वो शैतान है कटनी जगत का अंत है और काटने वाले स्वर्ग दूत है सो जैसे जंगली दाने बटोरे जाते और जलाए जाते हैं, वैसे ही जगत के अंत में होगा, मनुष्य का पुत्र अपने स्वर्ग दूतों को भीजेगा, और वे उसके राज्य में से सब ठोकर के कारणों को और कुकरम करने वालों को इकठा करेंगे, और उन्हें आग के कुं जिसके कान हो, वो सुन ले। उस बड़े जाल के समान है, जो समुद्र में डाला गया, और हर प्रकार की मचलियों को समेट लाया, और जब भर गया, तो उसको किनारे पर खीच लाए, और बैठकर अच्छी अच्छी तो बरतनों में कठी की और निकम्मी फेंग दी। जगत के अंत में ऐसा ही होगा, स्वर्ग दूत आकर दुष्टों को धर्मियों से अलग करेंगे, और उन्हें आग के कुंड में डालेंगे, वहां रोना और दात पीसना होगा। क्या तुमने ये सब बातें समझी। उन्होंने उससे कहा। हाँ, उसने उनसे कहा। इसलिए हर एक शास्त्री जो स्वर्ग के राज्य का चेला बना है, उस ग्रहस्त के समान है, जो भंडार से नई और पुरानी वस्तुएं निकालता है। जब हीशु ये सब द्रिष्टांत कह चुका, तो वहां से चला गया। और अपने देश में आकर उनकी सभा में, उन्हें ऐसा उबदेश देने लगा कि वो चकित होकर कहने लगे। इसको ये ज्यान और सामर्थ के काम कहां से मिले? क्या ये बढ़ाई का बेटा नहीं? क्या इसकी माता का नाम मर्यम और इसके भाईयों का नाम याकूब, यूसुफ, शमान और यहुदा नहीं? क्या इसकी सब बहने हमारे बीच में नहीं रहती? फिर इसको ये सब कहां से मि और कहीं निरादर नहीं होता और उसने वहां उनके अविश्वास के कारण सामर्थ के अनेक काम नहीं किये अध्याय 14 उस समय चौथाई देश के राजा हेरो देश ने यीशू की चर्चा सुनी और अपने सेवकों से कहा हेरो देश ने अपने भाई फिलिप्पुस की पत्नी हेरो दियास के कारण यूहन्ना को पकड़ कर बांधा और जेल खाने में डाल दिया था क्योंकि यूहन्ना ने उससे कहा था इसको रखना तुझे उचित नहीं है और वो उसे मार डालना चाहता था पर लोगों से डरता था क्योंकि वो उसे भविश्य द्वक्ता जानते थे और वो उसे मार डालना चाहता था पर लोगों से डरता था क्योंकि वे उसे भविश्य द्वक्ता जानते थे पर जब हेरो देश का जन्म दिन आया तो हेरो द्यास की बेटी ने उससब में नाच दिखा कर हेरो देश को खुश किया इसलिए उसने शपत खा कर वचन दिया के जो कुछ तुम मांगेगे मैं तुझे तूँगा वो अपनी माता की उसकाई हुई बोली युहन्ना बप्तिस्मा देने वाले का सिर थाल में यही मुझे मंगवा दी राजा दुखित हुआ पर अपनी शपत के और साथ बैटने वालों के कारण आ गया दी दे दिया जाए और जेल खाने में लोगों को भेज कर युहन्ना का सिर कटवा दिया उसका सिर थाल में लाया गया और लड़की को दिया गया वो उसको अपनी मा के पास ले गई और जेल खाने में लोगों को भेज कर युहन्ना का सिर कटवा दिया उसका सिर थाल में लाया गया और लड़की को दिया गया वो उसको अपनी मा के पास ले गई उसके चेलों ने आकर उसकी लोथ को ले जाकर गार दिया और येशु को इसका समाचार दे दिया जब येशु ने ये सुना तो नाव पर चड़कर वहां से किसी सुनसान जगा एक आंत में चला गया लोग ये सुनकर नगर से पैदल उसके पीछे हो लिये उसने निकल कर बड़ी भीड देखी और उन पर तरस खाया और उसने उनके बीमारों को चंगा किया जब सांच हुई तो उसके चेलों ने उसके पास आकर कहा ये तो सुनसान जगे है और देर हो रही है लोगों को विदा किया जाए कि वे बस्तियों में जाकर अपने लिए बोजन मोल ले येशु ने उनसे कहा उनका जाना आवशक नहीं तुम ही इन्हें खाने को दो उन्होंने उससे कहा यहां हमारे पास पाँच रोटी और दो मचलियों को चोड़ और कुछ नहीं है उसने कहा उनको यहां मेरे पास लिया तब उसने लोगों को घास पर बैठने को कहा और उन पाँच रोटियों और दो मचलियों को लिया और स्वग की ओर देखकर धन्यवाद किया और रोटियां तोड़ तोड़ कर चेलों को दी और चेलों ने लोगों को और सब खाकर त्रिप्त हो गए और उन्होंने बचे हुए टुकडों से भरी हुई बारे टोकरियां उठाई और खाने वाले स्त्रियों और बालकों को छोड़ कर पाँच हजार पुरुशों के अटकल थे और उसने तुरंत अपने चेलों को बर्बस नाव पर चड़ाया कि वो उससे पहले बार चले जाएं इतने में वो लोगों को विदा करते वो लोगों को विदा करके प्रार्थना करने अलग पहाड पर चड़ गया और सांच को अकेला था उस समय नाव जील के बीच लहरों से डगमगा रही थी क्योंकि हवा सामने की थी और वो रात के चौथे पहर जील पर चलते हुए उनके पास आया चेले उसको जील पर चलते हुए देखकर घबरा गए और कहने लगे वो भूत है और डर के मारे चिला उठे यीशु ने तु रभू यदि तु ही है तो मुझे अपने पास पानी पर चलकर आने की आज्ज्य दें उसने कहा आह तब पत्रस नाव पर से उतरकर यीशू के पास जाने को पानी पर चलने लगा पर हवा को देख कर गया और जब दूबने लगा तो चिल्ला कर कहा ए प्रभू पुझे बचा यीशु ने तुरंत हाथ बढ़ा कर उसे धाम लिया और उससे कहा हे अलप विश्वासी तुने क्यूं संदेह किया जब वे नाव पर चड़ गए तो हवा धम गए इस पर जो नाव पर थे उन्हों उसे दंडवत करके कहा सच मुझ तू परमिश्वर का पुत्र है वे पार उतर कर गन्य सरत देश में पहुचे और वहां की लोगों ने उसे पहचान कर आसपास के सारे देश में कहला भीजा और सब बीमारों को उसके पास लाए और उससे बिनती करने लगे कि वो उन्हें अ अध्याय पंद्रह तब यरुशलेम से कितने फरीसी और शास्त्री यीशू के पास आकर कहने लगे तेरे चेले पुरियों की रीतियों को क्यों टालते हैं वे बिना हाथ धोय रोटी खाते हैं उसने उनको उत्तर दिया तुम भी अपनी रीतियों के कारण परमेश्वर की आ अपनी माता का आदर करना और जो कोई पिता या माता को बुरा कहे वो मार डाला जाए पर तुम कहते हो यदि कोई अपने पिता या माता से कहे जो कुछ तुझे मुझसे लाब पहुंच सकता था वो परमेश्वर को अर्पित किया जा चुका है तो वो अपने माता पिता का आदर न करे, सो तुमने अपनी रीतियों के कारण परमेश्वर का वचन टाल दिया, हे कप्टियों, यशायाह ने तुमारे विशे में ये भविश्यद्वानी ठीक ही की है, ये लोग होटों से तो मेरा आदर करते हैं, पर उनका मन मुझसे दूर रहता है, और ये व्यर्थ मे मुह में जाता है, वो मनुष्य को अशुद्ध नहीं करता, पर जो मुह से निकलता है, वही मनुष्य को अशुद्ध करता है, तब चेलों ने आकर उससे कहा, क्या तु जानता है कि फरीशियों ने ये वचन सुनकर ठोकर खाई हैं, उसने उत्तर दिया, हर पौधा, जो मेर स्वर्गिय पिता ने नहीं लगाया, उखाडा जाएगा, उनको जाने दो, वे अंधे मार्ग दिखाने वाले हैं, अंधा यदि अंधे को मार्ग दिखाए, तो दोनों गढ़े में गिर पड़ेंगे, ये सुनकर पतरस ने उससे कहा, ये दृष्टांत हमें समझा दे, उसन से निकलता है, और वही मनुष्य को अशुद्ध करता है, क्योंकि कुचिंता, हत्या, परस्त्री गमन, व्यभिचार, चोरी, जूटी गवाही और निंदा, मन ही से निकलती है, ये ही हैं, जो मनुष्य को अशुद्ध करती हैं, परंतु हात बिना धोए, भोजन करना, चिला कर कहने लगी, हे प्रभु, दाउत की संतान, मुझ पर धया कर, मेरी बेटी को दुश्चात्मा बहुत सता रहा है, पर उसने उसे कुछ उत्तर ना दिया, उसके चेलों ने आकर उससे बिनती कर कहा, इसे विदा कर, क्योंकि वो हमारे पीछे चिलाती आती है, उसने उ प्रणाम कर कहने लगी, हे प्रभु, मेरी सहायता कर, उसने उत्तर दिया, लड़कों की रोटी लेकर कुट्टों के आगे डालना अच्छा नहीं, उसने कहा, सत्ते है प्रभु, पर कुट्टे भी वो चूर चार खाते हैं, जो उनके स्वामियों की मेच से गिरते हैं, इस पर हीशू ने उसको उतर दे कर कहा, हेस्त्री तेरा विश्वास बड़ा है, जैसा तू चाहती है, तेरे लिए वैसा ही हो, और उसकी बेटी उसी घड़ी जंगी हो गई, हीशू वहां से चलकर गलील की झील के पास आया, और पहाड पर चड़कर वहां बैठ गया, और एक बड़ी भीड, लंगडों, अंधों, गूंगों, तुंडों और बहुत औरों को लेकर उसके पास आई, और उन्हें उसके पाउं पर डाल दिया, उसने उन्हें चंगा किया, सो सब लोगों ने देखा, कि गूंगे बोलते और तुंडे चंगे होते और लंगडे चलते और अंधे देखते हैं, तो अच्चम भा करके इस्राइल के परमेश्वर की बढ़ाई की। यीशो ने अपने चेलों को बुला कर कहा, मुझे इस भीड पर तरस आता है, क्योंकि वे तीन दिन से मेरे साथ हैं, और उनके पास कुछ खाने को नहीं है, मैं उन्हें भूका विदा करना नहीं चाहता, कहीं ऐसा नहों कि मार्ग में ठक कर रह जाएं। चेलों ने उससे कहा, हमें इस चंगल में कहां से इतनी रोटिया मिलेगी, कि हम इतनी बड़ी भीड को त्रिप्त कर सकें। हीशु ने उनसे पूछा, तुम्हारे पास कितनी रोटिया है, उन्होंने कहा, साथ और थोड़ी सी छोटी मचलिया, तब उसने लोगों को भूमी पर बैठने की आग्या दी, और उन साथ रोटियों और मचलियों को ले, धन्यवाद करके तोड़ा, और अपने चेलों को द अले स्त्रियों और बालकों को छोड़, चार हजार पुरुष थे, तब वो भीड को फिदा कर नाव पर चड़ गया, और मगदन देश के सिवानों में आया, अध्याय सोलह, और फरीसियों और सदूकियों ने पास आकर उसे परखने के लिए उससे कहा, हमें आकाश का कोई चिन्ह दिखा, उसने उनको उत्तर दिया, सांच को तुम कहते हो कि खुला रहेगा, क्योंकि आकाश लाल है, और भोर को कहते हो कि आज आधी आएगी, क्योंकि आकाश लाल और धुमला है, तुम आकाश का लक्षन देखकर भेद बता सकते हो पर समयों के चिन्हों का भेद नहीं बता सकते इस युक के बुरे और व्यभिचारी लोग चिन ढूंडते हैं पर यूनुस के चिन्ह को छोड़ कोई और चिन उन्हें न दिया जाएगा और वो उन्हें छोड़ कर चला गया चेले पार जाते समय रोटी लेना भूल गए थे यीशू ने उनसे कहा देखो फरीसियों और सदूकियों के खमीर से चौकस रहना वे आपस में विचार करने लगे हम तो रोटी नहीं लाए ये जानकर यीशू ने उनसे कहा हे अल्प बिशवाशियों तुम आपस में क्यूं विचार करते हो कि हमारे पास रोटी नहीं क्या तुम अब तक नहीं समझे क्या उन पाँच हजार की पाँच रोटी समरण नहीं करते और ना ये कि कितनी टोकरियां उठाई थी اور ना उन चार हजार की साथ रोटी और ना ये कि कितने टोकरे उठाई गए थे तुम क्यूं नहीं समझते कि मैंने तुम से रोटियों के विशे में नहीं कहा फरीसियों और सदूकियों के खमीर से चौकस रहना तब उनकी समझ में आया कि उसने रोटी के खमीर से नहीं पर फरीसियों और सदूकियों की शिक्षा से चौकस रहने को कहा था येशु कैसरिया फिलिप्पी के देश में आकर अपने चेलों से पूछने लगा लोग मनुश्य के पुत्र को क्या कहते हैं? उन्होंने कहा कितने तो योहन बबतिस्मा देने वाले कहते हैं और कितने एलिया और कितने इर्मिया या भविश द्वक्ताओं में से कोई एक कहते हैं उसने उनसे पूछा परंतु तुम मुझे क्या कहते हो? शमावन पत्रस ने उत्तर दिया तू जीवते परमेश्वर का पुत्र मसी है। यीशु ने उसको उत्तर दिया, हे शमोन, योना के पुत्र तू धन्य है, क्योंकि मास और लोहुने नहीं, परन्तू मेरे पिता ने, जो स्वर्ग में हैं, ये बात तुझ पर प्रकट की है, और मैं भी तुझ से कहता हूँ, और प्रबल न होंगे, मैं तुझे स्वर्ग के राज्य की कुंजियां दूँगा, और जो कुछ तु प्रित्वी पर बांधेगा, वो स्वर्ग में बंधेगा, और जो कुछ तु प्रित्वी पर खोलेगा, वो स्वर्ग में खोलेगा। तब उसने चेलों को चिताया, कि कि उसी से न कहना कि मैं मसीख हूँ। उस समय से येशु अपने चेलों को बताने लगा कि अवश्य है कि मैं यरुशलेम को जाओं और पुर्नियों और महायाजकों और शास्त्रियों के हाथ से बहुत दुख उठाओं और मार डाला जाओं और तीसरे दिन जी उठाओं। इस पर पत्रस उसे अलग ले जाकर छड़कने लगा। उसने फिरकर पत्रस से कहा। हे शैतान मेरे सामने से दूर हो तू मेरे लिए ठोकर का कारण है क्योंकि तू परमेश्वर की बाते नहीं पर मनुश्यों की बातों पर मन लगाता है। यदि कोई मेरे पीछे आना चाहे तो अपने आपका इनकार करे और अपना क्रूस उठाए और मेरे पीछे हो ले। क्योंकि जो कोई अपना प्राण बचाना चाहे वो उसे खोएगा और जो कोई मेरे लिए अपना प्राण खोएगा वो उसे बचाएगा। के अनुसार प्रतिफल देगा। मैं तुमसे सच कहता हूँ कि जो यहां खड़े हैं उनमें से कितने ऐसे हैं कि जब तक मनुष्य के पुत्र को उसके राज्य में आते हुए न देख लें तब तक मृत्यू का स्वाद कभी ना चखेंगे। अध्याय सत्रह उन्हें दिखाई दिये। इस पर पतरस ने येशू से कहा। हे प्रभु हमारा यहां रहना अच्छा है इच्छा हो तो यहां तीन मंडब बनाओ एक तेरे लिए एक मूसा के लिए और एक एलिया के लिए। वो बोल ही रहा था कि देखो एक उजले बादल ने उन्हें चा लिया और देखो उस बादल में से ये शब्द निकला। ये मेरा प्रिये पुद्रे जिससे मैं प्रसंद हूँ इसकी सुनो। चेले ये सुनकर मुह के बल गिर गए और अत्यांत डर गए। यीशु ने पास आकर उन्हें चुआ और कहा उठो डरो मत। तब उन्होंने अपनी आखें उठाकर यीशु को छोड़ और किसी को न देखा। जब वे पहाड से उतर रहे थे तब यीशु ने उन्हें ये आग्या दी। जब तक मनुष्य का पुत्र मरे हुँ में से न जी उठे। तब तक जो कुछ तुमने देखा है किसी से न कहना। और उसके चेलों ने उससे पूछा। फिर शास्त्री क्यों कहते हैं कि एलिया का पहले आना अवश्य है। उसने उत्तर दिया। एलिया तो आएगा और सब कुछ सुधारेगा। परंतु मैं तुमसे कहता हूँ कि एलिया आ चुका और उन्होंने उसे नहीं पहचाना। परंतु जैसा चाहा वैसा ही उसके साथ किया। इसी रीती से मनुष्य का पुत्र भी उनके हाथ से दुख उठाएगा। तब चेलो ने समझा कि उसने हमसे युहना बबतिस्मा देने वाले के विशय में कहा है। जब वे भीड के पास पहुँचे तो एक मनुष्य उसके पास आया और घुटने टेक कर कहने लगा। हे प्रभू, मेरे पुत्र पर दया कर, क्योंकि उसको मिर्गी आती है और वो बहुत दुख उठाता है। और बार बार आग में वो पानी में गिर पड़ता है। मैं उसको तेरे चेलों के पास लाया था, पर वो उसे अच्छा नहीं कर सके। यीशू ने उत्तर दिया, हे अविश्वासी और हटीले लोगो, मैं कब तक तुम्हारे साथ रहूंगा, कब तक तुम्हारी सहूंगा, उसे यहां मेरे पास लाओ। तब यीशू ने उसे घुलका, और दुश्टात्मा उसमें से निकल गया, और लड़का, उसी घड़ी अच्छा हो गया। तब चेलों ने एकांत में यीशू के पास आकर कहा, हाम में से क्यों नहीं निकाल सके। उसने उनसे कहा, तुम्हारे विश्वास की घटी के कारण, क्योंकि मैं तुमसे सच कहता हूँ, यदी तुम्हारा विश्वास राई के दाने के बराबर भी हो, तो इस पहार से कह सकोगे, कि यहां से सरकर, वहां चला जा, तो वो चला जाएगा, और कोई बात तुम्हारे लिए अनहोनी नहोगी जब वे गलील में थे तो यीशु ने उनसे कहा मनुष्य का पुत्र मनुष्यों के हाथ में पकड़वाया जाएगा और वे उसे मार डालेंगे और वो तीसरे दिन जी उठेगा इस पर वे बहुत उदास हुए जब वे कफर नहूम में पहुचे तो अंदिर का कर नहीं देता उसने कहा हां देता तो है जब वो घर में आया तो यीशु ने उसके पूछने से पहले उससे कहा हे शमोन तु क्या समझता है पृत्वी के राजा महसूल या कर किन से लेते हैं अपने पुत्रों से या परायों से पत्रस ने उनसे कहा परायों से य यीशू ने उससे कहा, तो फुत्र बच गए, तो भी इसलिए कि हम उन्हें ठोकर ना खिलाएं, तु जील के किनारे जाकर बंसी डाल, और जो मचली पहले निकले, उसे ले, और उसका मूँ खोलने पर तुझे एक सिक्का मिलेगा, उसी को लेकर मेरे और अपने बदले उन्हे दे देना। आपको इस बालक के समान छोटा करेगा, वो स्वर्ग के राज्य में बढ़ा होगा। और जो कोई मेरे नाम से एक ऐसे बालक को ग्रहन करता है, वो मुझे ग्रहन करता है। पर जो कोई इन छोटों में से, जो मुझ पर विश्वास करते हैं, एक को ठोकर खिलाए, उसके लि ठोकरों का लगना तो अवश्य है, पर हाए उस मनुष्य पर जिसके द्वारा ठोकर लगती है। यदि तेरा हाथ या तेरा पाउं तुझे ठोकर खिलाए, तो काट कर फेंक दे। तुंडा या लंगडा होकर जीवन में प्रवेश करना, तेरे लिए इससे भला है कि दो तुम क्या समझते हो? यदि किसी मनुष्य की सौ भेडे हो और उनमें से एक भटक जाए, तो क्या 99 को छोड़कर और पहाडों पर जाकर उस भटकी हुई को न धूंडेगा? और यदि ऐसा हो कि उसे पाए, तो मैं तुम से सच कहता हूँ कि वो उन 99 भेडों के लिए जो भटकी नहीं थी, इतना आनंद नहीं करेगा, जितना की इस भेड के लिए करेगा. ऐसा ही तुमारे पिता की, जो स्वर्ग में हैं, ये इच्छा नहीं की इन छोटों में से एक भी नाश हो। यदि तेरा भाई तेरा अपराद करे, तो जा और अकेले में बातचीत करके उसे समझा, यदि वो तेरी सुने तो तूने अपने भाई को पा लिया, और यदि वो ना सुने, तो और एक दो जन को अपने साथ ले जा, कि हर एक बात दो या तीन गवाहों के मुह से ठहराई जाए, यदि वो उनकी भी न माने, तो कलीसिया से कह दे, परन्तु यदि वो कलीसिया की भी न माने, तो तू उसे अन्य जाती, और मैसूल लेने वाले के समान जान, मैं तुमसे सच कहता हूँ, जो कुछ तुम पृत्वी पर बांधोगे वो स्वर्ग में बंदेगा और जो कुछ तुम पृत्वी पर खोलोगे वो स्वर्ग में खुलेगा फिर मैं तुम से कहता हूँ यदि तुम में से दो जन्ठ पृत्वी पर किसी बात के लिए जिसे वे मांगे एक मन के हो तो वो मेरे पिता की ओर से जो स्वर्ग में हैं उनके लिए हो जाएगी क्यूंकि जहां दो या तीन मेरे नाम पर इकठे होते हैं वहां मैं उनकी बीच में होता हूँ तब पत्रस ने पास आकर उससे कहा हे प्रभु यदि मेरा भाई अपरात करता रहे तो मैं कितनी बार उसे शमा करूँ क्या साथ बार तक हीशु ने उससे कहा मैं तुझसे ये नहीं कहता कि साथ बार वरन साथ बार के सत्तर गुने तक इसलिए स्वर्ग का राज्य उस राजा के समान है जिसने अपने दासों से लेखा लेना चाहा जब वो लेखा लेने लगा तो एक जन उसके सामने लाया गया जो दस हजार तोड़े का रिनी था जब चुकाने को उसके पास कुछ न था तो उसके स्वामी ने कहा ये और इसकी पत्नी और लड़के वाले और जो कुछ इसका है सब बेचा जाए और वो कर्ज चुका दिया जाए इस पर उस दास ने गिरकर उसे प्रणाम किया और कहा हे स्वामी धीरजधर मैं सब कुछ भर दूँगा तब उस दास के स्वामी ने तरस खाकर उसे छोड़ दिया और उसका रिन ख्षमा किया परन्तु जब वो दास बाहर निकला तो उसके संगी दासों में से एक उसको मिला जो उसके सौ दिनार धारता था उसने उसे पकड़कर उसका गला घोंटा और कहा जो कुछ तेरे उपर रिन है भर दे इस पर उसका संगी दास गिरकर उससे विनती करने लगा धीरजधर मैं सब भर दूँगा उसने नमाना परन्तु जाकर उसे बंदी ग्रह में डाल दिया कि जब तक कर्ज भर न दे तब तक वहीं रहे उसके संगी दास ये जो हुआ था देखकर बहुत उदास हुए और जाकर अपने स्वामी को पूरा हाल बता दिया तब उसके स्वामी ने उसको बुला कर उससे कहा ए दोश्ट दास तूने जो मुझसे विनती की तो मैंने तो तेरा वो पूरा कर्ज क्षमा किया सो जैसा मैंने तुझ पर दया की वैसी ही क्या तुझे भी अपने संगी दास पर दया करना नहीं चाहिए था और उसके स्वामी ने क्रोध में आकर उसे दंड देने वालों के हाथ में सौप दिया कि जब तक वो सब कर्ज भर न दे तब तक उनके हाथ में रहे इसी प्रकार यदि तुम में से हर एक अपने भाई को मन से शमा न करे तो मेरा पिता जो स्वर्ग में है तुम से भी वैसा ही करेगा अध्याय उन्निस जब येश्यू ये बातें कह चुका तो गलील से चला गया और यहूदिया के देश में यर्दन के पार आया और बड़ी भीड उसके पीछे हो ली और उसने उन्हें वहां चंगा किया तब फरीसि उसकी परीक्षा करने के लिए पास आकर कहने लगे क्या हरेक कारण से अपनी बत्नी को त्यागना हुजी थे? उसने उत्तर दिया क्या तुमने नहीं पढ़ा कि जिसने उन्हें बनाया उसने आरंब से नर और नारी बना कर कहा इस कारण मनुष्य अपने माता पिता से अलग होकर अपनी पत्नी के साथ रहेगा और वे दोनों एक तन होंगे सो वे अब दो नहीं परन्तु एक तन है इसलिए जिसे परमेश्वन ने जोड़ा है उसे मनुष्य अलग न करे उन्हों ने उससे कहा फिर मूसा ने क्यों यह ठहराया कि त्याग पत्र दे कर उसे छोड़ दे उसने उनसे कहा मूसा ने तुम्हारे मन की कठोरता के कारण तुम्हें अपनी अपनी पत्नी को छोड़ देने की आग्या दी परन्तु आरंब से ऐसा नहीं था और तुमसे कहता हूं जो कोई व्यभिचार को छोड़ और किसी कारण से अपनी पत्नी को त्याग कर दूसरी से विवाह करे वो व्यभिचार करता है और जो उस छोड़ी हुई से विवाह करे वो भी विविचार करता है चेलो ने उससे कहा यदि पुरुष का इस तरी के साथ ऐसा संबन्ध है तो विवाह करना अच्छा नहीं उसने उनसे कहा सब ये वचन ग्रहन नहीं कर सकते केवल वे जिनको ये दान दिया गया है क्योंकि कुछ नपुनसक ऐसे हैं जो माता के गर्भ ही से ऐसे जन में और कुछ नपुनसक ऐसे हैं जिन्हें मनुष्य ने नपुनसक बनाया और कुछ नपुनसक ऐसे हैं जिन्होंने स्वर्ग के राज्य के लिए अपने आपको नपुनसक बनाया है जो इसको ग्रहन कर सकता है वो ग्रहन करे तब लोग बालकों को उसके पास लाए कि वो उन पर हात रखे और प्रात्ना करे पर चेलो ने उन्हें डाटा यीशु ने कहा बालकों को मेरे पास आने दो उन्हें मना न करो क्योंकि स्वार्क का राज ऐसों ही का है और वो उन पर हाथ रख कर वहां से चला गया और देखो, एक मनुष्य ने पास आकर उससे कहा हे गुरू, मैं कौन सा भला काम करो की अनन्त जीवन पाऊं? उसने उससे कहा तू मुझसे भलाई के विशय में क्यूं पूछता है? भला तो एक ही है, पर यदि तू जीवन में प्रवेश करना चाहता है तो आज्याओं को माना कर उसने उससे कहा कौन सी आज्याएं? येशु ने कहा ये की हत्या न करना, फेविचार न करना, चोरी न करना, जूटी गवाई न देना, अपने पिता और अपनी माता का आदर करना, और अपने पडोशी से अपने समान प्रेम रखना उस जवान ने उससे कहा इन सब को तो मैंने माना है, अब मुझ में किस बात की घटी है? येशु ने उससे कहा यदि तू सिद्ध होना चाहता है, तुझा अपना माल बेचकर कंगालों को दे, और तुझे स्वर्ग में धन मिलेगा, और आकर मेरे पीछे हो ले परन्तु वो जवान ये बात सुन उदास होकर चला गया, क्योंकि वो बहुत धनी था, तब हीशु ने अपने चेलों से कहा मैं तुमसे सच कहता हूँ, कि धन्वान का स्वर्ग के राज्य में प्रवेश करना कठिन है, फिर तुमसे कहता हूँ, कि परमेश्वर के राज्य में धन्वान के प्रवेश करने से, उंट का सुई के नाके में से निकल जाना सहज है ये सुनकर चेलों ने बहुत जकित होकर कहा फिर किसका उधार हो सकता है? येशु ने उनकी ओर देख कर कहा मनुश्यों से तो ये नहीं हो सकता परन्तु परमेश्वर से सब कुछ हो सकता है इस पर पत्रस ने उससे कहा देख हम तो सब कुछ छोड़ कर तेरे पीछे हो लिये हैं तो हमें क्या मिलेगा? येशु ने उनसे कहा मैं तुमसे सच कहता हूँ नई उत्पत्ती में जब मनुश्य का पुत्र अपनी महिमा के सिंगहासन पर बैठेगा तो तुम भी जो मेरे पीछे हो लिये हो बारह सिंगहासनों पर बैठकर इसराइल के बारह गोत्रों का न्याय करोगे और जिस किसी ने घरों या भाईयों या बहनों या पिता या माता या लड़के वालों या खेतों को मेरे नाम के लिए छोड़ दिया है उसको सौ गुना मिलेगा और वो अनन्त जीवन का अधिकारी होगा परन्तु बहु तेरे जो पहले हैं पिछले होंगे और जो पिछले हैं पहले होंगे स्वर्ग का राज्य किसी ग्रहस्त के समान है जो सवेरे निकला कि अपनी दाक की बारी में मजदूरों को लगाए और उसने मजदूरों को एक दिनार रोज पर ठहरा कर उन्हें अपनी दाक की बारी में भेजा फिर पहर एक दिन चड़े निकल कर और अनेकों को बाजार में बेकार खड़े देख कर उनसे कहा तुम भी दाक की बारी में जाओ और जो कुछ ठीक है तुम्हें दूंगा सो वे भी गए फिर उसने दूसरे और तीसरे पहर के निकट निकल कर वैसा ही किया और एक घंटा दिन रहे फिर निकल कर औरों को खड़े पाया और उनसे कहा तुम क्यूं यहां दिन भर बेकार खड़े रहे उन्होंने उससे कहा इसलिए कि किसी ने हमें मजदूरी पर नहीं लगाया उसने उनसे कहा तुम भी दाक की बारी में जाओ सांज को दाक की बारी के स्वामी ने अपने भंडारी से कहा मजदूरों को बुला कर पिछलों से लेकर पहिलों तक उन्हें मजदूरी दे दे सो जब वे आए जो घंटा भर दिन रहे लगाए गए थे तो उन्हें एक एक दिनार मिला जो पहिले आए उन्होंने ये समझा कि हमें अधिक मिलेगा परंतु उन्हें भी एक ही एक दिनार मिला जब मिला तो वे ग्रिहस्त पर कुड़कुड़ा कर कहने लगे इन पिछलों ने एक ही घंटा काम किया और तूने हमारे बराबर कर दिया जिनोंने दिन भर का भार उठाया और धूप सही उसने उन्हें से एक को उतर दिया हे मित्र मैं तुझसे कुछ अन्याय नहीं करता क्या तूने मुझसे एक दिनार नठहराया था जो तेरा है उठा ले और चला जा मेरी इच्छा ये है कि जितना तुझे उतना ही इस पिछले को भी दूँ क्या उचित नहीं कि मैं अपने माल से जो चाहूं सो करूं क्या तू मेरे भले होने के कारण बुरी दृष्टी से देखता है इसी रीती से जो पिछले हैं वे पहले होंगे और जो पहले हैं वे पिछले होंगे येशू यरूशलेम को जाते हुए बाराय चेलों को एकांत में ले गया और मार्ग में उनसे कहने लगा देखो हम यरूशलेम को जाते हैं और मनुश्य का पुत्र, महायाजकों और शास्त्रियों के हाथ पकड़वाया जाएगा और वे उसको घात के योग्य ठहराएंगे और उसको अन्य जातियों के हाथ सौपेंगे कि वे उसे ठटों में उड़ाए और कोडे मारे और क्रूस पर चड़ाएं और वो तीसरे दिन जिलाया जाएगा तब जबदी के पुत्रों की माता ने अपने पुत्रों के साथ उसके पास आकर प्रणाम किया और वो उससे कुछ मांगने लगी उसने उससे कहा तु क्या चाहती है? वो उससे बोली ये क्या है कि मेरे ये दो पुत्र तेरे राज्य में एक तेरे दाहिने और एक तेरे बाई बैठे जीशो ने उत्तर दिया तुम नहीं जानते कि क्या मांगते हो जो कटोरा मैं पीने पर हूँ क्या तुम पी सकते हो? उन्होंने उससे कहा पी सकते हैं? उसने उनसे कहा तुम मेरा कटोरा तो पियोगे पर अपने दाहिने बाएं किसी को बेठाना मेरा काम नहीं पर जिनके लिए मेरे पिता की ओर से तयार किया गया कि अन्य जातियों के हाकिम उन पर प्रभुता करते हैं और जो बड़े हैं वे उन पर अधिकार जताते हैं परंतु तुम में ऐसा न होगा जो कोई तुम में बड़ा होना चाहे वो तुम्हारा सेवक बने और जो तुम में प्रधान होना चाहे वो तुम्हारा दास बने जैसे की मनुष्य का पुत्र वो इसलिए नहीं आया कि उसकी सेवा टहल की जाए परंतु इसलिए आया कि आप सेवा टहल करे और बहुतों की छुड़ोती के लिए अपना प्राण दे जब वे यरीहु से निकल रहे थे तो एक बड़ी भीड उसके पीछे हो ली और देखो दो अंधे जो सड़क के किनारे बैठे थे ये सुनकर कि येशु जा रहा है पुकार कर कहने लगे हे प्रभू दाउद की संतान हम पर दया कर लोगों ने उन्हें डाटा के चुप रहें पर वे और भी चिला कर बोले हे प्रभू दाउद की संतान हम पर दया कर येशु ने खड़े होकर उन्हें बुलाया और कहा तुम क्या चाहते हूँ कि मैं तुमारे लिए करूँ उन्होंने उससे कहा हे प्रभू ये के हमारी आँखे खुल जाएं येशु ने तरस खाकर उनकी आँखे चुई और वे तुरंद देखने लगे और उसके पीछे हो लिए अध्याए 21 जब वे यरुशलेम के निकट पहुँचे और जैतून पहाड़ पर बैत फगे के पास आए तो येशु ने दू चेलों को ये कहकर भेजा अपने सामने के गाओं में जाओ, वहाँ पहुँचते ही एक गधी बंदी हुई और उसके साथ बच्चा तुम्हें मिलेगा उन्हें खोल कर मेरे पास ले आओ, यदि तुमसे कोई कुछ कहे तो कहो, प्रभु को इनका प्रयोजन है, तब वो तुरंत उन्हें भेज देगा ये इसलिए हुआ कि जो वचन भविश्य द्वक्ता के द्वारा कहा गया था, वो पूरा हो सियोन की बेटी से कहो, देख तेरा राजा तेरे पास आता है, वो नम्र है और गदहे पर बैठा है, वरन लादू के बच्चे पर चेलों ने जाकर जैसा येशो ने उनसे कहा था, वैसा ही किया, और गदही और बच्चे को लाकर उन पर अपने कपड़े डाले और वो उन पर बैठ गया, और बहुतेरे लोगों ने अपने कपड़े मार्ग में बिछाए, और और लोगों ने पेडों से डालिया काट कर मार धन्न है वो जो प्रभु के नाम से आता है आकाश में होशाना जब उसने यरुशलेम में प्रवेश किया तो सारे नगर में हलचल मच गई और लोग कहने लगे ये कौन है लोगों ने कहा ये कलील के नासरत का भविश्य द्रक्ता येशु है येशु ने परमेश्वर के मंदिर में जाकर उन सब को जो मंदिर में लेन देन कर रहे थे निकाल दिया और सर्राफों के पीड़े और कबूत्रों के बेचने वालों की चौकियां मुलटती और उनसे कहा लिखा है मेरा घर प्रार्थना का घर कहलाएगा परन्तु तुम उसे डाकों की खोव बनाते हूँ और अंधे और लंगडे मंदिर में उसके पास आए और उसने उन्हें चंगा किया परन्तु जब महायाजकों और शास्त्रियों ने इन अध्भुत कामों को जो उसने किये और लड़कों को मंदिर में दाऊद की संतान को होशाना पुकारते हुए देखा तो क्रोधित होकर उससे कहने लगे क्या तु सुनता है कि ये क्या कहते हैं यीशु ने उनसे कहा हाँ क्या तुमने ये कब नहीं पड़ा कि बालकों और दूठ पीते बच्चों के मुह से तुने इस तुती सिंध कराई तब वो उन्हें छोड़कर नगर के बाहर बैत नियाह को गया और वहां रात बिताई भोर को जब वो नगर को लोट रहा था तो उसे भूख लगी और अंजीर का एक पेड़ सड़क के किनारे देखकर वो उसके पास गया और पत्तों को छोड़ उसमें और कुछ न पाकर उससे कहा अब से तुझ में फिर कभी फल न लगे और अंजीर का पेड़ तुरंत सूख गया ये देखकर चेलो ने अचमभा किया और कहा ये अंजीर का पेड़ क्यों कर तुरंत सूख गया येशु ने उनको उत्तर दिया मैं तुम से सच कहता हूँ यदि तुम विश्वास रखो और संदेह न करो तो न केवल ये करोगे जो इस अंजीर के पेड़ से किया गया है परन्तु यदि इस पहाड से भी कहोगे कि उखड़ जा और समुद्र में जा पड़ तो ये हो जाएगा और जो कुछ तुम प्रार्थना में विश्वास से मांगोगे वो सब तुम को मिलेगा वो मंदिर में जाकर उपदेश कर रहा था कि महायाजकों और लोगों के पुर्णियों ने उसके पास आकर पूछा तु ये काम किस अधिकार से करता है और तुझे ये अधिकार किस ने दिया है येश्व ने उनको उत्तर दिया मैं भी तुम से एक बात पूछता हूँ यदि वो मुझे बतलाओगे तो मैं भी तुमें बताओँगा कि ये काम किस अधिकार से करता हूँ युहन्ना का बबतिस्मा कहां से था? स्वर्क की ओर से या मनुष्यों की ओर से था? तब वे आपस में विवाद करने लगे यदि हम कहें स्वर्क की ओर से तो वो हमसे कहेगा फिर तुम ने उसकी प्रतिती क्यों ना की? और यदि कहें मनुष्य की ओर से तो हमें भीड का डर है क्योंकि वे सव यहन्ना को भाविशिदुखता जानते हैं तो उन्होंने यीशु को उत्तर दिया हम नहीं जानते उसने भी उनसे कहा तो मैं भी तुम्हें नहीं बताता कि ये काम किस अधिकार से करता हूं तुम क्या समझते हो? किसी मनुष्य के दो पुत्र थे उसने पहले के पास जाकर कहा हे पुत्र आज दाक की बारी में काम कर उसने उत्तर दिया मैं नहीं जाओंगा परन्तु पीछे पच्टा कर गया फिर दूसरे के पास जाकर ऐसा ही कहा उसने उत्तर दिया जी हां जाता हूं परन्तु नहीं गया इन दोनों में से किसने पिता की इच्छा पूरी की? उन्होंने कहा पहले ने येशु ने उनसे कहा मैं तुमसे सच कहता हूँ, महसूल लेने वाले और वेश्या तुमसे पहले परमेश्वर के राज्य में प्रवेश करते हैं, क्योंकि युहन्ना धर्म के मार्ट से तुम्हारे पास आया और तुमने उसकी प्रतीती न की, पर महसूल लेने वालों और वेश्याओं ने उसकी प्रतीती की, और तुम ये देखकर पीछे भी न पच्टाए कि उसकी प्रतीती कर लेतें, एक और दृष्टांत सुनो, एक ग्रिहस्त था, जिसने दाक की बारी लगाई, और उसके चारों ओर बाड़ा बांधा, और उसमें रस का कुंड खोदा और गुम्मट बनाया, और किसानों को उसका ठीका देकर परदेश चला गया, जब फल का समय निकट आया, तो उसने अपने दासों को उसका फल लेने के लिए किसानों के पास भेजा, पर किसानों ने उसके दासों को पकड़ कर किसी को पीटा, और किसी क पत्थर वाह किया, फिर उसने और दासों को भेजा, जो पहिलों से अधिक थे, और उन्हों Net उनसे भी वैसा ही किया, अंत में उसने अपने पुत्र को उनके पास ये कहकर भेजा कि वे मेरे पुत्र का आधर करेंगे परंतु किसानों ने पुत्र को देखकर आपस में कहा ये तो वारिस है आओ उसे मार डाले और उसकी मिरास ले ले और उन्होंने उसे पकड़ा और दाक की बारी से बाहर निकाल कर मार डाला इसलिए जब दाक की बारी का स्वामी आएगा तो उन किसानों के साथ क्या करेगा उन्होंने उससे कहा वो उन बुरे लोगों को बुरी रीती से नाश करेगा और दाक की बारी का ठीका अन्य किसानों को देगा जो समय पर उसे फल दिया करेंगे इशु ने उनसे कहा क्या तुमने कभी पवित्र शास्त्र में ये नहीं पड़ा कि जिस पत्थर को राज मिस्त्रियों ने निकम्मा ठहराया था वही कोने के सिरे का पत्थर हो गया ये प्रभु की ओर से हुआ और हमारे देखने में अदभुत है इसलिए मैं तुमसे कहता हू कि परमेश्वर का राज्य तुमसे ले लिया जाएगा और ऐसी जाती को जो उसका फल लाए दिया जाएगा जो इस पत्थर पर गिरेगा वो चकना चूर हो जाएगा और जिस पर ये गिरेगा उसको पीस डालेगा महायाजक और फरीसी उसके द्रिष्टान्तों को सुनकर समझ गए कि वो उनके विशे में कहता है और उन्होंने उसे पकड़ना चाहा परन्तु लोगों से डर गए क्योंकि वो उसे भविश्य द्वक्ता मानते थे अध्याय बाइस इस पर ये शु फिर उनसे द्रिष्टान्तों में कहने लगा स्वर्ग का राज्य उस राजा के समान है जिसने अपने पुत्र का विवाह किया और उसने अपने दासों को भीजा कि नेवता हारियों को विवाह के भोज में बुलाएं परन्तु उन्होंने आना न चाहा फिर उसने और दासों को ये कहकर भीजा कि नेवता हारियों से कहो देखो मैं भोज तयार कर चुका हूँ और मेरे बैल और पले हुए पशु मारे गए है और सब कुछ तयार है विवाह के भोज में आओ परन्तु वे उपेक्षा करके चल दिये कोई अपने खेत को कोई अपने व्यपार को औरों ने जो बच रहे थे उसके दासों को पकड़ कर उनका अनादर किया और मार डाला राजा ने क्रोध किया और अपनी सेना भेज कर उन हत्यारों का नाश किया और उनके नगर को फूंक दिया तब उसने अपने दासों से कहा विवाह का भोज तो तयार है परन्तु नेवता हारी योग्य नहीं ठहरे इसलिए चौराहों में जाओ और जितने लोग तुम्हें मिले सब को विवाह के भोज में बुला लाओ सो उन दासों ने सडकों पर जाकर क्या बुरे क्या भले जितने मिले सब को इकठे किया और विवाह का घर जेवन हारों से भर गया जब राजा जेवन हारों को देखने को भीतर आया, तो उसने वहाँ एक मनुश्य को देखा, जो विवाह का वस्तर नहीं पहने था, उसने उससे पूछा, हे मित्र, तु विवाह का वस्तर पहने बिना, यहां क्यूं आ गया? उसका मुह बंध हो गया, तब राजा ने सेवकों से कहा, इसके हाथ-पाउं बांध कर उसे बाहर अंधिहारे में डाल दो, वहां रोना और दात पीसना होगा, क्यूंकि बुलाए हुए तो बहुत, परंतु चुने हुए थोड़े हैं, तब फरीसियों ने जाकर आपस में वि हे गुरू, हम जानते हैं कि तू सच्चा है, और परमेश्वर का मार्ग सच्चा इसे सिखाता है, और किसी की परवाह नहीं करता, क्योंकि तू मनुश्यों का मुँद देखकर बाते नहीं करता, इसलिए हमें बता, तू क्या समझता है, कैसर को कर देना उचीत है कि नहीं? उसने उनसे पूछा, ये मुर्ती और नाम किसका है? उन्होंने उससे कहा, कैसर का, तब उसने उनसे कहा, जो कैसर का है, वो कैसर को, और जो परमेश्वर का है, वो परमेश्वर को दो. ये सुनकर उन्होंने अचमभा किया, और उसे छोड़ कर चले गए. उसी दिन, सदू क जो कहते हैं कि मरे हुआं का पुनरुथान है ही नहीं उसके पास आए और उससे पूछा हे गुरू मुसा ने कहा था कि यदि कोई बिना संतान मर जाए तो उसका भाई उसकी पत्नी से विवहा करके अपने भाई के लिए वन्शुत्पन करे अब हमारे यहां साथ भाई थे पह और सातों तक यही हुआ सब के बाद वो इस्तरी भी मर गई सो जी उठने पर वो उन सातों में से किसकी पत्नी होगी क्योंकि ही वो सबकी पत्नी हो चुकी थी जीशु ने उन्हें उत्तर दिया तुम पवित्र शास्त्र और परमेश्वर की सामर्थ नहीं जानते इस कारण भूल में पड़ गए हो क्योंकि जी उठने पर विवाह शादी न होगी परन्तु वे स्वर्ग में परमेश्वर के दूतों की नाई होंगे मरे हों के जी उठने के विशय में क्या तुमने ये वचन नहीं पड़ा जो परमेश्वर ने तुम से कहा कि मैं इबराहिम का परमेश्वर और इस हाग का परमेश्वर और याकूब का परमेश्वर हूँ वो तो मरे हों का नहीं परन्तु जीवतों का परमेश्वर है ये सुनकर लोग उसके उपदेश से चकित हुए जब फरीशियों ने सुना कि उसने सदूकियों का मुह बंद कर दिया तो वो इकठे हुए और उन में से एक व्यवस्थापक ने परखने के लिए उससे पूछा हे गुरु व्यवस्था में कौण सी आज्या बड़ी है? उसने उससे कहा तू परमेश्वर अपने प्रभू से अपने सारे मन और अपने सारे प्राण और अपनी सारी बुद्धी के साथ प्रेम रख। बड़ी और मुख्य आज्या तो यही है और उसी के समान ये दूसरी भी है कि तु अपने पडोसी से अपने समान प्रेम रख ये ही दो आज्याएं सारी विवस्था और भविश्य द्वक्ताओं का आधार है जब फरीसी इकठे थे तो येश्यू ने उनसे पूछा मसीह के विशे में तुम क्या समझते हो वो किसकी संतान है उन्होंने उससे कहा दाउद आत्मा में होकर उसे प्रभू क्यों कहता है कि प्रभू ने मेरे प्रभू से कहा मेरे दहिने बैठ जब तक कि मैं तेरे बैरियों को तेरे पावों के नीचे न कर दूँ भला जब दाउद उसे प्रभू कहता है तो वो उसका पुत्र क्यों कर ठहरा उसके उत्तर मे कोई भी एक बात न कह सका, पर उस दिन से किसी को फिर से उससे कुछ पूछने का हियाव ना हुआ। तब यीशु ने भीड से और अपने चेलों से कहा, शास्त्री और फरीसी मूसा की गद्धी पर बैठे हैं, इसलिए वे तुम से जो कुछ कहीं, वो करना और मानना, परन्तु उनके से काम मत करना, क्यूंकि वे कहते तो हैं, पर करते नहीं। वे एक ऐसे भारी बोज को, जिसका उठाना कठिन है, बांध कर मनुश्यों के कंधों पर रखते हैं। परन्तु आप उन्हें अपनी उंगली से भी सरकाना नहीं चाहते। वे अपने सब काम लोगों को दिखाने के लिए करते हैं, वे अपने तावीजों को चोड़ा करते और अपने वस्त्रों की कोरें बढ़ाते हैं। जेव नारों में मुख्य मुख्य जगहें और सभा में मुख्य मुख्य आसन और बाजारों में नमस्कार और मनुश्य में रब्बी कहलाना उन्हें भाता है। परंतु तुम रब्बी ना कहलाना क्योंकि तुम्हारा एक ही गुरु है और तुम सब भाई हो। जो कोई अपने आपको बड़ा बनाएगा वो छोटा किया जाएगा और जो कोई अपने आपको छोटा बनाएगा वो बड़ा किया जाएगा। हे कप्ती शास्त्ριो और फरीश्यो तुम पर हाए, तुम मनुष्यों के विरोध में स्वर्ग के राज्ये का द्वार बंद करते हो, न तो आप ही उसमें प्रवेश करते हो और न उसमें प्रवेश करने वालों को प्रवेश करने देते हो हे कपटी शास्त्रियों और फरीस्यों तुम पर हाए तुम एक जन को अपने मत में लाने के लिए सारे जल और थल में फिरते हो और जब वो मत में आ जाता है तो उसे अपने से दूना नर्किय बना देते हो हे अंधे अगवो तुम पर हाए जो कहते हो कि यदि कोई मंदिर की शपत खाए तो कुछ नहीं परंतु यदि कोई मंदिर के सोने की सोगंद खाए तो उससे बंद जाएगा हे मुर्खो और अंधो कौन बड़ा है सोना या मंदिर जिससे सोना पवित्र होता है फिर कहते हो यदि कोई वेदी की शपत खाए तो कुछ नहीं परंतु जो भेट उसपर है यदि कोई उसकी शपत खाए तो बंध जाएगा ये अंधो कौन बड़ा है भेट या वेदी जिससे भेट पवित्र होती है इसलिए जो वेदी की शपत खाता है वो उसकी और जो कुछ उसपर है उसकी भी शपत खाता है और जो मंदिर की शपत खाता है वो उसकी और उसमें रहने वालों की भी शपत खाता है और जो स्वर्ग की शपत खाता है वो परमेश्वर के सिंहासन की और उसपर बैठने वाले क भी शपत खाता है, हे कप्ती शास्त्रियों और फरिस्यों तुम पर हाए, तुम पोदीने और सौफ जीरे का दस्वा अंश देते हो, परन्तु तुमने विवस्था की गंभीर बातों को अर्थात, न्याय, दया और विश्वास को छोड़ दिया है, चाहिए था कि तुम इन्ह भी करते रहते और उन्हें भी न छोड़ते, हे अंधे अगवो, तुम मच्छड को तो छान डालते हो, परन्तु उट को निगल जाते हो, हे कप्ती शास्त्रियों और फरिस्यों तुम पर हाए, तुम कटोरे और थाली को उपर उपर से तो माझते हो, परन्तु वे भीतर, अ अंधेर और असंयम से भरे हुए हैं, हे अंधे फरिसी पहले कटोरे और थाली को भीतर से माझ, कि वे बाहर से भी स्वच्छ हो, हे कप्ती शास्त्रियों और फरिस्यों तुम पर हाए, तुम चूना फिरी हुई कबरों के समान हो, जो उपर से तो सुन्दर दिखाई देती ह परन्तु भीतर मुर्दों की हड्डियों और सब प्रकार की मलिंता से भरी हैं, इसी रीती से तुम भी उपर से मनुष्यों को धर्मी दिखाई देते हो, परन्तु भीतर कपट और अधर्म से भरे हुए हो, हे कप्ती शास्त्रियों और फरिस्यों तुम पर हाए, तुम भव भविश्य द्वक्ताओं की कबरें समारते और धर्मियों की कबरें बनाते हो और कहते हो कि यदि हम अपने बाप दादों के दिनों में होते तो भविश्य द्वक्ताओं की हत्या में उनके साजी न होते इससे तो तुम अपने परहाप ही गवाई देते हो कि तुम भविश्य गातकों की संतान हो, सो तुम अपने बाप दादों के पाप का घड़ा भर दो, हे सांपो, हे करैतों के बच्चो, तुम नरक के दंट से कैसे बचोगे, इसलिए देखो, मैं तुम्हारे पास भविश्य द्वक्ताओं और बुद्धी मानों और शास्त्रियों को भेजता हों, और तुम उनमें से कितनों को मार डालोगे, और क्रूस पर चड़ाओगे, और कितनों को अपनी सभाओं में कोडे मारोगे, और एक नगर से दूसरे नगर में खदेडते फिरोगे, धर्मी हाबील से लेकर, बिरियाह के पुत्र, जकर्याह तक, जिसे तुमने मंदिर और वेदी के बीच में मार डाला था, जितने धर्मियों का लोहू पृत्वी पर बहाया गया है, वो सब तुम्हारे सिर पर पड़ेगा, मैं तुमसे सच कहता हूँ, ये सब बातें इस समय के लोगों पर आ पड़ेंगी, हे यरुशलेम, हे यरुशलेम, तु जो भविश्य द्वक्ताओं को मार डालता है, और जो तेरे पास भेजे गए, उन्हें पत्थर वाह करता है, कितनी बार मैंने चाहा, कि जैसे मुर्गी अपने बच्चों को अपने पंखों के नीचे इकठे करती है, वैसे ही मैं भी तेरे बालकों को इकठे कर लूँ, परन्तु तुमने न चाहा, देखो, तुम्हारा घर तुम्हारे लिए उजाड छोड़ा जाता है, क्योंकि मैं तुमसे कहता हूँ, अब से जब तक तुम न कहोगे, कि धन्य है वो जो प्रभू के नाम से आता है, तब तक तुम मुझे फिर कभी न देखोगे। जब हीशु मंदिर से निकल कर जा रहा था, तो उसके चेले उसको मंदिर की रचना दिखाने के लिए उसके पास आये, उसने उनसे कहा, क्या तुम ये सब नहीं देखते, मैं तुमसे सच कहता हूँ, यहाँ पत्थर पर पत्थर भी न छूटेगा, जो ढ़ाया न जाएगा। और जब वो जैतून पहाड पर बैठा था, चेलो ने अलग उसके पास जाकर कहा, हम से कहे के ये बातें कब होंगी, और तेरे आने का, और जगत के अंध का क्या चिन होगा। येशु ने उनको उत्तर दिया, सावधान रहो, कोई तुमें न भर्माने पाए, क्योंकि बहुत से ऐसे होंगे, जो मेरे नाम से आकर कहेंगे, मैं मसीह हूँ, और बहुतों को भर्माएंगे, तुम युद्ध और लडाईयों की चर्चा सुनोंगे, देखो घबरा न जाना, क्योंकि इनका होना अवश्य है, परन्तु उस समय अंत न होगा, क्योंकि जाती पर जाती, और राज्य पर राज्य, चड़ाई करेंगे, और जगह जगह अकाल पड़ेंगे, और भुईडोल होंगे, ये सब बातें पीडाओं का आरंब होंगी, तब वे कलेश दिलाने के लिए, तुम्हें पकडवाएंगे, और तुम्हें मार डालेंगे, और मेरे नाम के कारण, सब जातियों के लोग, तुमसे बैर रखेंगे, तब बहुतेरे ठोकर खाएंगे, और एक दूसरे को पकडवाएंगे, और एक दूसरे से बैर रखेंगे और बहुत से जूटे भविष्य द्वक्ता उठ खड़े होंगे और बहुतों को भरमाएंगे और अधरम के बढ़ने से बहुतों का प्रेम थंडा हो जाएगा परन्तु जो अंत तक धीरज धरे रहेगा उसी का उधार होगा और राज्य का ये सुसमाचार सारे जगत में प्रचार किया जाएगा कि सब जातियों पर गवाही हो तब अंत आ जाएगा सो जब तुम उस उजाडने वाली घ्रणित वस्तु को जिसकी चर्चा दानियल भविश्य द्वक्ता के द्वारा हुई थी पवित्र स्थान में खड़ी हुई देखो जो पड़े वो समझे तब जो यहूदिया में हो वे पहाडों पर भाग जाएं जो कोठे पर हो वो अपने घर में से सामान लेने को न उतरे और जो खेत में हो वो अपना कपड़ा लेने को पीछे न लोटे उन दिनों में जो गर्भवती और दूद पिलाती होंगी उनके लिए हाए हाए और प्रार्थना किया करो कि तुम्हें जाडे में या विश्राम के दिन भागना न पड़े क्योंकि उस समय ऐसा भारी क्लेश होगा जैसा जगत के आरंब से न अब तक हुआ और न कभी होगा यदि वे दिन घटाए न जाते तो कोई प्राणी न बश्ता परन्तु चुने हुओं के कारण वे दिन घटाए जाएंगी उस समय यदि कोई तुम से कहे देखो मसीह यहाँ है या वहाँ है तो प्रतीती न करना क्योंकि जूटे मसीह और जूटे भविश्य द्वक्ता उठ खड़े होंगे और ऐसे बड़े चिन और अधभुत काम दिखाएंगे कि यदि हो सके तो चुने हुओं को भरमा देएं देखो मैंने पहले से तुम से ये सब कुछ कह दिया है इसलिए यदि वे तुम से कहें देखो वो जंगल में हैं तो बाहर न निकल जाना देखो वो कोठरियों में हैं तो प्रतीती न करना क्योंकि जैसे बिजली पूर्व से निकल कर पश्चिम तक चमक जाती है वैसा ही मनुष्य के पुत्र का भी आना होगा जहां लोथ हो वहीं गिद्ध इकठे होंगे उन दिनों के कलेश के बाद तुरंत सूर्य अंधिहारा हो जाएगा और चान का प्रकाश जाता रहेगा और तारे आकाश से गिर पड़ेंगे और आकाश की शक्तियां हिलाई जाएंगी तब मनुष्य के पुत्र का चिन आकाश में दिखाई देगा और तब पृत्वी के सब कुलों के लोग छाती पीटेंगे और मनुष्य के पुत्र को बड़ी सामर्थ और एश्वर्य के साथ आकाश के बादनों पर आते देखेंगे और वो तुरही के बड़े शब्द के साथ अपने दूतों को भीजेगा और वे आकाश के इस छोर से उस छोर तक चारों दिशाओं से उसके चुने हूँ को इकठा करेंगे अंजीर के पेड से ये दृष्टांत सीखो जब उसकी डाली कोमल हो जाती और पत्ते निकलने लगते हैं तो तुम जान लेते हो कि ग्रिश्म काल निकट है इसी रीती से जब तुम इन सब बातों को देखो तो जान लो कि वो निकट है वरंद्वार ही पर है मैं तुम से सच कहता हूँ जब तक ये सब बातें पूरी न हो ले तब तक ये पीडी जाती न रहेगी आकाश और पृत्वी तल जाएंगे परंतु मेरी बातें कभी न टलेंगी उस दिन और उस घड़ी के विशय में कोई नहीं जानता न स्वर्क के दूत और न पुत्र परंतु केवल पिता जैसे नूह के दिन थे वैसा ही मनुष्य के पुत्र का आना भी होगा क्योंकि जैसे जल प्रलय से पहले के दिनों में जिस दिन तक की नूह जाहाज पर न चड़ा उस दिन तक लोग खाते पीते थे और उनमें शादी होती थी और जब तक जल प्रलय आकर उन सब को बहा न ले गया तब तक उनको कुछ भी मालूम न पड़ा वैसे ही मनुष्य के पुत्र का आना भी होगा उस समय दो जन खेत में होंगे एक ले लिया जाएगा और दूसरा छोड़ दिया जाएगा दो स्त्रियां चक्की पीस्ती रहेंगे एक ले ली जाएगी और दूसरी छोड़ दी जाएगी इसलिए जागते रहो क्योंकि तुम नहीं जानते कि तुम्हारा प्रभू किस दिन आएगा परंतु ये जान लो कि यदि घर का स्वामी जानता हो कि चोर किस पहर आएगा तो जागता रहता और अपने घर में सेंद लगने न देता इसलिए तुम भी तयार रहो क्योंकि जिस घड़ी के विशय में तुम सोचते भी नहीं हो उसी घड़ी मनुष्य का पुत्र आ जाएगा सो वो विश्वास योग्य और बुद्धिमान दास कौन है जिसे स्वामी ने अपने नौकर चाकरों पर सरदार ठहराया कि समय पर उन्हें भोजन दे धन्य है वो जिसे उसका स्वामी आकर ऐसा ही करते पाए मैं तुम से सच कहता हूँ वो उसे अपनी सारी संपत्ती पर सरदार ठहराएगा परन्तु यदि वो दुष्ट दास सोचने लगे कि मेरे स्वामी के आने में देर है और अपने साथी दासों को पीठने लगे और प्यक्कडों के साथ खाए पिए तो उस दास का स्वामी ऐसे दिन आएगा जब वो उसकी बाट न जोहता हो और ऐसी घड़ी कि वो न जानता हो और उसे भारी ताड़ना दे कर उसका भाग कप्टियों के साथ थेराएगा वहारोना और दात पीसना होगा तब स्वर्ग का राज्य उन दस कुवारियों के समान होगा जो अपनी मशाले लेकर दुलहे से भेंट करने को निकली उनमें पांच मूर्ख और पांच समझदार थी मूर्खों ने अपनी मशाले तो ली परंतु अपने साथ तेल नहीं लिया परंतु समझदारों ने अपनी मशालों के साथ अपनी कुप्यों में तेल भी भर लिया जब दुले के आने में देर हुई तो वे सब उणगने लगी और सो गई आधी रात को धूम मची कि देखो दूला आ रहा है उससे भेंट करने के लिए चलो तब वे सब कुमारियां उठकर अपनी मशालें ठीक करने लगी और मुर्खों ने समझदारों से कहा अपने तेल में से कुछ हमें भी दो क्योंकि हमारी मशालें बुजी जाती हैं परंतु समझदारों ने उत्तर दिया कि संभव है हमारे और तुमारे लिए पूरा न हो भला तो ये है कि तुम बेचने वालों के पास जाकर अपने लिए मोल ले लो जब वे मोल लेने को जा रही थी तो दुलहा आ पहुँचा और जो तयार थी वे उसके साथ विवाह के घर में चली गई और द्वार बंद किया गया इसके बाद वे दूसरी कुवानिया भी आकर कहने लगी हे स्वामी हे स्वामी हमारे लिए द्वार खोल दे उसने उत्तर दिया मैं तुम से सच कहता हूँ मैं तुमें नहीं जानता इसलिए जाकते रहो क्योंकि तुम न उस दिन को जानते हो न उस घड़ी को क्योंकि ये उस मनुष्य कीसी दशा है जिसने परदेश को जाते समय अपने दासों को बुला कर अपनी संपत्ती उनको सौप दी उसने एक को पांच तोड़े, दूसरे को दो और तीसरे को एक और थात हर एक को उसकी सामर्थ के अनुसार दिया और तब परदेश चला गया इसी रीती से जिसको दो मिले थे उसने भी दो और कमाए परद्तु जिसको एक मिला था उसने जाकर मिट्टी खो दी और अपने स्वामी के रूपए छिपा दिये बहुत दिनों के बाद उन दासों का स्वामी आकर उनसे लेखा लेने लगा जिसको पांच तोड़े मिले थे उसने पांच तोड़े और लाकर कहा हे स्वामी तुने मुझे पांच तोड़े सौपे थे देख मैंने पांच तोड़े और कमाए हैं उसके स्वामी ने उससे कहा धन्य हे अच्छे और विश्वास योग्य दास तु थोड़े समय में विश्वास योग्य रहा मैं तुझे बहुत वस्तुओं का अधिकारी बनाऊंगा। अपने स्वामी के आनंद में संभागी हो। और जिसको दो तोड़े मिले थे, उसने भी आकर कहा। हे स्वामी, तुने मुझे दो तोड़े सौपे थे, देख मैंने दो तोड़े और कमाए। उसके स्वामी ने उससे कहा, धन्य हे अच्छे और विश्वास योग्य दास, तु थोड़े में विश्वास योग्य रहा, मैं तुझे बहुत वस्तुओं का अधिकारी बनाऊंगा, अपने स्वामी के आनंद में संभागी हो, तब जिसको एक तोड़ा मिला था, उसने आकर क ये स्वामी, मैं तुझे जानता था, कि तु कठोर मनुष्य है, तु जहां कहीं नहीं बोता, वहां काटता है, और जहां नहीं छीनता, वहां से बटोरता है, सो मैं डर गया, और जाकर तेरा तोड़ा, मिट्टी में छिपा दिया, देख, जो तेरा है, वो ये है, उसके इसमामी ने उसे उत्तर दिया, हे दोश्ट और आलसी दास, जब तु ये जानता था, कि जहां मैंने नहीं बोया, वहां से काटता हूँ, और जहां मैंने नहीं छीनता, वहां से बटोरता हूँ, तो तुझे चाहिये था, कि मेरा रूपया सर्राफों को दे देता, तब मैं आकर अपना धन ब्याज समेत ले लेता, इसलिए वो तोड़ा उससे ले लो, और जिसके पास दस तोड़े हैं, उसको दे दो, क्योंकि जिस किसी के पास है, उसे और दिया जाएगा, और उसके पास बहुत हो जाएगा, परन्तु जिसके पास नहीं है, उससे वो भी जो उसके पास है, ले लिया जाएगा, और इस निकम्मे दास को बाहर के अंधेरे में डाल दो, जहां रोना और दांत पीसना होगा, जब मनुष्य का पुत्र अपनी महिमा में आएगा, और सब स्वर्ग दूत उसके साथ आएगे, तो वो अपनी महिमा के सिंहासन पर विराजमान और सब जातियां उसके सामने इकठी की जाएंगी, जैसा रखवाला भेडों को बकरियों से अलग कर देता है, वैसा ही वो उन्हें एक दूसरे से अलग करेगा, वो भेडों को अपनी दहिनी और बकरियों को बाई और खड़ी करेगा, तब राजा अपनी दहिनी और वालों से कहेगा, हे मेरे पिता के धन्ने लोगो, आओ, उस राज्य के अधिकारी हो जाओ, जो जगत के आदी से तुम्हारे लिए तैयार किया हुआ है, क्योंकि मैं भूका था, और तुमने मुझे खाने को दिया, मैं प्यासा था, और तुमने मुझे पानी पिलाया, मैं परदेशी था, तुमने मुझे अपने घर में ठहराया, मैं नंगा था, तुमने मुझे कपड़े पहिनाए, मैं बिमार था, तुमने मेरी सुधी ली, मैं बंदी ग्रह में था, तुम मुझसे मिलने आए, तब धर्मी उसको उत्तर देंगे, कि हे प्रभू, हमने कब तुझे परदेशी देखा, और अपने घर में ठहराया, या नंगा देखा, और कपड़े पहिनाए, हमने कब तुझे बिमार या बंदी ग्रह में देखा, और तुझसे मिलने आए, तब राजा उन्हें उत्तर देगा, मैं तुमसे सच कहता हूँ, तुमने जो मेरे इन तुमने से उस अनन्त आग में चले जाओ, जो शैतान और उसके दूतों के लिए तैयार की गई है, क्योंकि मैं भूका था, और तुमने मुझे खाने को नहीं दिया, मैं प्यासा था, और तुमने मुझे पानी नहीं पिलाया, मैं परदेशी था, और तुमने मुझे अपने हे प्रभू हमने तुझे कभ भूका या प्यासा या परदेशी या नंगा या बिमार या बंदी ग्रह में देखा और तेरी सेवा ठहल नकी तब वो उन्हें उत्तर देगा। मैं तुम से सच कहता हूँ कि तुमने जो इन छोटे से छोटे में से किसी एक के साथ नहीं किया वो मेरे साथ नहीं किया और ये अनन्त दंड भोगेंगे परन्तु धर्मी अनन्त जीवन में प्रवेश करेंगे। अध्याए 26 जब येशू ये सब बातें कह चुका तो अपने चेलों से कहने लगा तुम जानते हूँ कि दो दिन के बाद फसह का पर्व होगा और मनुश्य का पुत्र क्रूस पर चड़ाए जाने के लिए पकड़वाया जाएगा। तब महायाजक और प्रजा के पुर्णिय काइफा नाम महायाजक के आंगन में इकठे हुए और आपस में विचार करने लगे कि येशू को चल से पकड़ कर मार डालें। परंतुवे कहते थे कि पर्व के समय नहीं कहीं ऐसा ना हो के लोगों में बलवा मत जाए। जब येशू बैत नियाह में शमावन कोड़ी के घर में था, तो एक स्त्री संग मरमर के पात्र में बहु मोल इत्र लेकर उसके पास आई। और जब वो भोजन करने बैठा था, तो उसके सिर पर उंडेल दिया। ये देखकर उसके चेले, रिसियाए और कहने लगे। इसका क्यों सत्यानाश किया गया, ये तो अच्छे दाम पर बिक कर कंगालों को बांटा जा सकता था। जगत में जहां कहीं ये सुसमाचार प्रचार किया जाएगा, वहां उसके इस काम का वरणन भी उसके स्मरण में किया जाएगा। तब यहूदा इस क्रियोती नाम बारह चेलों में से एक ने महायाजकों के पास जाकर कहा। यदी मैं उसे तुम्हारे हाथ पकडवा दूँ, तो मुझे क्या दोगे। उन्होंने उसे तीस जान्दी के सिक्के तॉल कर दे दिये। और वो उसी समय से उसे पकडवाने का अफसर ढूनने लगा। अख मीरी रोटी के पर्व के पहले दिन, चेले यीशू के पास आकर पूछने लगे। तु कहा चाहता है कि हम तेरे लिए फसर खाने की तयारी करें। उसने कहा, नगर में फुलाने के पास जाकर उससे कहो, गुरू कहता है, मेरा समय निकट है, मैं अपने चेलों के साथ तेरे यहां पर्व मनाऊंगा। सो चेलों ने यीशू की आग्या मानी और फसर तयार किया। जब सांच हुई, तो वो बारहों के साथ भोजन करने के लिए बैठा। जब वे खा रहे थे, तो उसने कहा, मैं तुम से सच कहता हूँ, तुम में से एक मुझे पकड़वाएगा। इस पर वे बहुत उदास हुए, और हर एक उससे पूछने लगा, ए गुरू, क्या वो मैं हूँ? उसने उत्तर दिया, जिसने मेरे साथ थाली में हाथ डाला है, वही मुझे पकड़वाएगा। मनुष्य का पुत्र तो जैसा उसके विशय में लिखा है, जाता ही है, परन्तु उस मनुष्य के लिए शोक है, जिसके द्वारा मनुष्य का पुत्र पकड़वाया जाता है, यदि उस मनुष्य का जन ना होता, तो उसके लिए भला होता। तब उसके पकड़वाने वाले यहूदा ने कहा ए रब्भी क्या वो मैं हूँ उसने उससे कहा तू कह चुका जब वे खा रहे थे तो यीशु ने रोटी ली और आशिश मांग कर तोड़ी और चेलों को दे कर कहा लोग खाओ ये मेरी देह है फिर उसने कटोरा लेकर धन्यव मेरा वो लोहू है जो बहुतों के लिए पापों की क्षमा के निमित बहाया जाता है मैं तुमसे कहता हूँ कि दाख का ये रस उस दिन तक कभी ना पीऊंगा जब तक तुम्हारे साथ अपने पिता के राज्य में नया ना पीऊंग फिर वे भजन गाकर जैतून पहाड पर कहा तुम सब आज ही रात को मिरे विशय में ठोकर खाओगे क्योंकि लिखा है मैं चरवाहे को मारूंगा और जुंड की भेडें तितर बितर हो जाएंगी परन्तु मैं अपने जी उठने के बाद तुमसे पहले गलील को जाओंगा इस पर पतरस ने उससे कहा यदि सब तेरे विशय में ठोकर खाएं तो खाएं परन्तु मैं कभी भी ठोकर न खाऊंगा येशु ने उससे कहा मैं तुझ से सच कहता हूँ आज ही रात को मुर्गे के बांग देने से पहले तु तीन बार मुझसे मुकर जाएगा पतरस ने उससे कहा यदि मुझे तेरे साथ मरना भी हो तो भी मैं तुझ से कभी नम कुरूँगा ऐसा ही सब चेलों ने भी कहा तब हीशु अपने चेलों के साथ गत समनी नाम एक स्थान में आया और अपने चेलों से कहने लगा यहीं बैठे रहना जब तक की मैं वहाँ जाकर प्रार्थना करूँ और वो पतरस और जब्दी के दोनों पुत्रों को साथ ले गया और उदास और व्याकुल होने लगा तब उसने उनसे कहा मेरा जीब बहुत उदास है यहां तक की मेरे प्राण निकला चाहते हैं तुम यहीं ठेहरो और मेरे साथ जाकते रहो फिर वो थोड़ा और आगे बढ़कर मुह के बल गिरा और ये प्रार्थना करने लगा हे मेरे पिता यदी हो सके तो ये कटोरा मुझसे टल जाए तो भी जैसा मैं चाहता हूँ वैसा नहीं परन्तु जैसा तू चाहता है वैसा ही हो फिर जेलों के पास आकर उन्हें सोते पाया और पत्रस से कहा क्या तुम मेरे साथ एक घड़ी भी न जाग सके जागते रहो और प्रार्थना करते रहो कि तुम परिक्षा में न पड़ो आतमा तो तैयार है परन्तु शरीर दुर्बल है फिर उसने दूसरी बार जाकर ये प्रार्थना की हे मेरे पिता यदि ये मेरे पिये बिना नहीं हट सकता तो तेरी इच्छा पूरी हो तब उसने आकर उन्हें फिर सोते पाया क्योंकि उनकी आँखें नीन से भरी थी और उन्हें छोड़कर फिर चला क्या और वही बात फिर कहकर तीसरी बार प्रार्थना की तब उसने चेलों के पास आकर उनसे कहा अब सोते रहो और विश्राम करो देखो घड़ी आ पहुँची है और मनुष्य का पुत्र पापियों के हाथ पकड़वाया जाता है वो ये कहे ही रहा था कि देखो यहूदा जो बारहों में से एक था आया और उसके साथ महायाजकों और लोगों के पुर्नियों की और से बड़ी भीड तलवारें और लाठियां लिये हुए आई उसके पकड़वाने वाले ने उन्हें ये पता दिया था जिसको मैं चूम लूँ वही है उसे पकड़ लिना और तुरंट ये शू के पास आकर कहा हे रब्बी नमस्कार और उसको बहुत चूमा ये शू ने उससे कहा हे मित्र जिस काम के लिए तू आया है उसे कर लिए तब उन्होंने पास आकर ये शू पर हाथ डाले और उसे पकड़ लिया और देखो ये शू के साथियों में से एक ने हाथ बढ़ा कर अपनी तलवार खीच ली और महायाजक के दास पर चला कर उसका कान उड़ा दिया तब ये शू ने उससे कहा अपनी तलवार काठी में रख ले क्योंकि जो तलवार चलाते हैं वे सब तलवार से नाश किये जाएंगे क्या तू नहीं समझता कि मैं अपने पिता से बिनती कर सकता हूँ और वो स्वर्ग दूतों की बारह बल्टन से अधिक मेरे पास अभी उपस्थित कर देगा परन्तु पवित्र शास्त्र की विबाते हैं कि ऐसा ही होना आवश्य है क्यों कर पूरी होगी उसी घड़ी ईशू ने भीड से कहा क्या तूम तलवारें और लाठियां लेकर मुझे डाकू के समान पकड़ने के लिए निकले हो मैं हर दिन मंदिर में बैठकर उपदेश दिया करता था और तुमने मुझे नहीं पकड़ा परन्तु ये सब इसलिए हुआ है कि भविश्य द्वक्ताओं के वचन पूरे हूँ तब सब जेले उसे छोड़कर भाग गए और येश्य के पकड़वाने वाले उसको काईफा नाम महायाजक के पास ले गए जहां शास्त्री और पुर्निये इकठे हुए थे और पतरस दूर से उसके पीछे महायाजक के आंगन तक गया और भीतर जाकर अंत देखने को प्यादों के साथ बैट गया महायाजक और सारी महासभा येश्य को मार डालने के लिए उसके विरोध में जूटी गवाही की खोज में थे पर अंतु बहुत से जूटे गवाहों के आने पर भी न पाई अंत में दो जनों ने आकर कहा इसने कहा है मैं परमेश्वर के मंदर को धा सकता हूँ और उसे तीन दिन में पना सकता हूँ तब महायाजक ने खड़े होकर उससे कहा तू कोई उत्तर नहीं देता ये लोग तेरे विरोध में क्या गवाही देते हैं परन्तु येश्व चुप रहा महायाजक ने उससे कहा मैं तुझे जीवते परमेश्वर की शपत देता हूँ यदि तू परमेश्वर का पुत्र मसी है तो हम से कह दे येश्व ने उससे कहा तूने आप ही कह दिया वरन मैं तुमसे ये भी कहता हूँ कि अब से तुम मनुष्य के पुत्र को सर्व शक्ति मान की दाहिनी और बैठे और आकाश के बादलों पर आते देखोगे तब महायाजक ने अपने वस्त्र फाड़ कर कहा इसने परमिस्वर की निंदा की है अब हमें गवाहों का क्या प्रयोजन देखो तुमने अभी ये निंदा सुनी है तुम क्या समझते है उन्होंने उत्तर दिया ये वद होने के योग्य है तब उन्होंने उसके भूँपर धूका और उसे घूसे मारे और उन्हे थपड मार कर कहा ये मसी हमसे भविशवानी करके कहें किसने तुझे मारा और पत्रस बाहर आंगन में बैठा हुआ था कि एक लॉंडी ने उसके पास आकर कहा तू भी येशु गलीली के साथ था उसने सब के सामने ये कहकर इंकार किया और कहा मैं नहीं जानता तू क्या कह रही है जब वो बाहर डेवडी में चला गया तो दूसरी ने उसे देख कर उनसे जो वहां थे कहा ये भी तो येशु नासरी के साथ था उसने शपत खा कर फिर इंकार किया मैं उस मनुष्य को नहीं जानता थोड़ी देर के बाद जो वहां खड़े थे उन्होंने पत्रस के पास आकर उससे कहा तू भी उनमें से एक है क्योंकि तेरी बोली तेरा भेद खोल देती है तब वो धिकार देने और शपत खाने लगा मैं उस मनुष्य को नहीं जानता और तुरंत मुर्ग ने बाद दी तब पत्रस को यीशु की कही हुई बात स्मरण आई कि मुर्ग के बाँग देने से पहले तू तीन बार मेरा इंकार करेगा और वो बाहर जाकर फूट फूट कर रोने लगा अध्याय सत्ताइस जब भोर हुई तो सब महायाजकों और लोगों के पुर्णियों ने यीशु के मार डालने की सम्मती की और उन्होंने उसे बाधा और ले जाकर पीला तुस हाकिम के हाथ में सौप दिया जब उसके पकड़वाने वाले यहूदा ने देखा कि वो दूशी ठहराया गया है तो वो पश्टाया और वे तीस चांदी के सिक्के महायाजकों और पुर्णियों के पास फेर लाया और कहा मैंने निर्दोशी को गात के लिए पकड़वा कर पाप किया है उन्होंने कहा आमे क्या तू ही जान तब वो उन सिक्कों को मंदिर में फेंक कर चला गया और जाकर अपने आप को पासी दी महायाजकों ने उन सिक्कों को लेकर कहा इन्हें भंडार में रखना उचित नहीं क्योंकि ये लहू का दाम है सो उन्होंने सम्मति करके उन सिक्कों से परदेशियों के गाड़ने के लिए कुमहार का खेत मोर ले लिया इस कारण वो खेत आज तक लहू का खेत कहलाता है तब जो वचन यिर्मियाह भविश्य द्वक्ता के द्वारा कहा गया था वो पूरा हुआ कि उन्होंने वे तीस सिक्के अर्थात उस ठहराए हुए मूल्य को जिसे इस्राइल की संतान में से कितनों ने ठहराया था ले लिया और जैसे प्रभु ने मुझे आज्या दी थी वैसे ही उन्हें कुमहार के खेत के मूल्य में दे दिया जब यीशू हाकिम के सामने खड़ा था तो हाकिम ने उससे पूछा क्या तू यहुद्यों का राजा है यीशू ने उससे कहा तू आप ही कह रहा है जब महायाजक और पुर्निये उस पर दोश लगा रहे थे तो उसने कुछ उत्तर नहीं दिया इस पर पीला तुस ने उससे कहा क्या तू नहीं सुनता कि ये तेरे विरोध में कितनी गवाईयां दे रहे हैं परन्तु उसने उसको एक बात का भी उत्तर नहीं दिया यहां तक कि हाकिम को बड़ा आश्चरे हुआ और हाकिम की ये रेती थी कि उस पर्व में लोगों के लिए किसी एक बढ़वे को जिसे वे चाहते थे छोड़ देता था उस समय बरब्बा नाम उनहीं में का एक नामी बढ़वा था सो जब वे इकठे हुए तो पीला तुस ने उनसे कहा तुम किसको चाते हो कि मैं तुम्हारे लिए छोड़ दूँ पर अब्बा को या युशु को जो मसी कहलाता है क्योंकि वो जानता था कि उन्होंने उसे गाह से पकड़वाया था जब वो न्याय की गद्दी पर बैठा हुआ था तो उसकी पत्नी ने उसे कहला बेजा तु उस धर्मी के मामले में हाथ ना डाला क्योंकि मैंने आज सौपन में उसके कारण बहुत दुख उठाया है महायाजकों और पुर्णियों ने लोगों को उभारा कि वे वे बरब्बा को मांग लें और यीशू को नाश कराएं हाकिम ने उनसे पूछा इन दोनों में से किसको चाते हो कि तुम्हारे लिए छोड़ दू उन्होंने कहा बरब्बा को पीलत उसने उनसे पूछा फिर यीशू को जो मसी कहलाता है क्या करूँ सब ने उससे कहा वो ग्रूस पर चढ़ाया जाए हाकिम ने कहा जो उसने क्या बुलाई कि है परंतु वे और भी चिल्ला कर कहने लगे वो ग्रूस पर चढ़ाया जाए जब पीलात उसने देखा कि कुछ बन नहीं पड़ता परंतु इसके विप्रीत भूलड होता जाता है तो उसने पानी लेकर भीड के सामने अपने हाथ दोए और कहा मैं इस धर्मी के लोहू से ने दोश हूँ तुम ही जानो सब लोगों ने उत्तर दिया इसका लोहू हम पर और हमारी संतान पर हो इस पर उसने परब्बा को उनके लिए छोड़ दिया और यिशू को गोड़े लगवा कर सौप दिया कि क्रूज पर चड़ाया जाए तब हाकिम के सिपाहियों ने यिशू को पिले में ले जाकर सारी पल्टन उसके चहू को इकठी की और उसके कपड़े उतार कर उसे किर्मजी बागा पहनाई और कांटों का मुकुप गूत कर उसके सिर्पर रखा और उसके दाहिने हाथ में सरकंडा दिया और उसके आगे घुटने टेक कर उसे धट्टे में उडाने लगे ए यहूदियों के राजा नमस्कार और उसपर थूका और वही सरकंडा लेकर उसके सिर्पर मारने लगे जब वे उसका धट्टा कर चुके तो वो बागा उसपर से उतार कर फिर उसी के कपड़े उसे पहनाए और क्रूस पर चड़ाने के लिए ले चले बाहर जाते हुए उन्हें शमावन नाम एक कुरैनी मनुष्य मिला उन्होंने उसे बेगार में पकड़ा कि उसका क्रूस उठा ले चले और उस स्थान पर जो गुल गुता नाम की जगह अर्थात खोपड़ी का स्थान कहलाता है पहुँचकर उन्होंने पित मिलाया हुआ दाख रस उसे पीने को दिया परंतु उसने चक कर पीना न चाहा तब उन्होंने उसे क्रूस पर चड़ाया और चिठ्थियां डाल कर उसके कपड़े पांट ले और वहां बैठकर उसका पहरा देने लगे और उसका दोशपत्र उसके सिर के उपर लगाया ये यहूदियों का राजा यीशु है तब उसके साथ दो डाकू एक दाहिने और एक बाए कुरूसों पर चड़ाये गए और आने जाने वाले सिर हिला हिला कर उसकी निंदा करते थे और ये कहते थे ए मंदिर के ढाने वाले और तीन दिन में बनाने वाले अपने आपको तो बचा यदि तू परमेश्वर का पुत्र है तो कुरूस पर से उतरा इसी रीती से महायाजक भी शास्त्रियों और पुर्णियों समेथ ठटा कर करके कहते थे इसने औरों को बचाया और अपने को नहीं बचा सकता ये तो इस्राइल का राजा है कुरूस पर से उतराए तो हम उस पर विश्वास करें उसने परमेश्वर पर भरोसा रखा है यदि वो इसको चाहता है तो आप इसे छुडा ले क्योंकि इसने कहा था मैं परमेश्वर का पत्र ही इसी प्रकार डाकू भी जो उसके साथ कुरूसों पर चड़ाए गए थे उसकी निंदा करते थे दो पहर से लेकर तीसरे पहर तक उस सारे देश में अंधेरा चाया रहा तीसरे पहर के निकट येश्व ने बड़े शब्दों से पुकार कर कहा अर्थात ए मेरे परमेश्वर ए मेरे परमेश्वर तूने मुझे क्यों छोड़ दिया जो वहां खड़े थे उन में से कितनों ने ये सुन कर कहा बहुत हो एलिया को पुकारता है उन में से एक तुरंत दोड़ा और स्पंज लेकर सिरके में डुबोया और सरकंडे पर रख कर उसे चुसाया और उने कहा रह जाओ देखें एलिया उसे बचाने आता है कि नहीं तब येश्व ने फिर बड़े शब्द से चिला कर प्राण छोड़ दिये और देखो मंदिर का पर्दा ऊपर से नीचे तक भटकर दो टुपड़े हो गया और धर्ती डोल गई और चटाने दड़क गई और कबरें खुल गई और सोय हुए मवित्र लोगों की बहुत लो थे जी उठी और उसके जी उठने के बाद वे खबरों में से निकल कर वो वित्र नगर में गए और बहुतों को दिखाई दिये तब सूबेदार और जो उसके साथ यीशू का पहरा दे रहे थे धुई डोल और जो कुछ हुआ था देखकर अत्यंत डर गए और कहा सच मुझ ये परमेश्वर का पुत्र था वह बहुत सिस्त्रियां जो गलील से यीशू की सेवा करती हुई उसके साथ आई थी दूर से ये देख रही थी उनमें मरियम मगतलीदी और याकूब और योसेस की माता मरियम और जब्दी के पुत्रों की माता थी जब साच हुई तो योसुफ नाम अरियम तिहा का एक धनी मनुश्य जो आप ही यीशू का चेला था आया उसने पीलात उसके पास जाकर यीशू की लाश मांगी इस पर पीलात उसने दे देने की आग्या दी योसुफ ने लाश को लेकर उसे उजवल चादर में लपेटा और उसे अपनी नई कबर में रखा जो उसने चटान में खुदवाई थी और कबर के द्वार पर बड़ा पत्थर लुड़का कर चला गया और मर्यम, मगद लीनी और दूसरी मर्यम वहाँ कबर के सामने बैठी थी दूसरे दिन जो तयारी के दिन के बाद का दिन था महायाजकों और फरीसियों ने पीलात उसके पास इकठे हो कर कहा हे महाराज हमें स्मरण है कि उस भर्माने वाले ने अपने जीते जी कहा था मैं तीन दिन के बाद जी उठूँँगा सो आग्या दे कि तिसरे दिन तक कबर की रखवाली की जाए ऐसा नो हो कि उसके छेले आकर उसे चुरा ले जाए और लोगों से कहने लगें कि वह मरे हुँ में से जी उठा है तब पिछला धोका पहले से भी बुरा होगा पिलत उसने उनसे कहा तुम्हारे पास पहरियों तो हैं जाओ अपनी समझ के अनुशाल रखवाली करो सो वे पहरियों को साथ लेकर गए और पत्थर पर मुहर लगा कर कबर की रखवाली की सब्ध के दिन के बाद सब्ता के पहले दिन पहपढ़ते ही मर्यम मगदलीनी और दूसरी मर्यम कबर को देखने आई और देखो एक बड़ा भूई डोल हुआ क्योंकि प्रभू का एक दूद स्वर्ग से उतरा और पास आकर उसने पत्थर को लड़का दिया और उस पर बैट गया उसका रूप बिजली कासा और उसका वस्त्र पाले की नाई उज्ज्वल था उसके भय से पहरूए काप उठे और मृतक समान हो गई स्वर्ग दूद ने इस द्रियों से कहा तुम मट डरो मैं जालता हूँ कि तुम ये शुकुत जो कूस पर चड़ाय गया था ढूंकि रो वो यहाँ नहीं है पर तुम अपने बचल के अंसान जी उठाए आवा ये स्थान देखो जहां प्रभु पड़ा था और शिगर जाकर उसके चेलों से काओ वो मृतकों में से जी उठाए और देखो वो तुम से भेह में गलील को जाता है वहाँ उसका दर्शित पाओ देखो मैं नो तुम से कहा दिया और वे भय और बड़े आनंद के साथ कबर से शीखर लोट कर उसके चेलों को समाचार देने के लिए दोड़ गई और देखो येशू उन्हें मिला और कहा सलाम और उन्होंने पास आकर और उसके पाओ पकड़ कर उसको दंडवत किया तब येशू ने उनसे कहा मत डरो मेरे भाईयों से जाकर कहो कि गलील को जले जाएं वहां मुझे देखेंगे वे जाही रही थी कि देखो पहरूँ में से कितनों ने नगर में आकर पूरा हाल महा याजकों से कह सुनाया तब उन्होंने पुर्णियों के साथ इकठे होकर सम्मती की और सिपाहियों को बहुत चांदी देकर कहा ये कहना के रात को जब हम सो रहे थे तो उसके चेले आकर उसे चुरा ले गए और यदि ये बात हाकिम के कान तक पहुँचेगी तो हम उसे समझा लेंगे और तुम्हें जोखिम से बचा लेंगे सो उन्होंने रुपई लेकर जैसा सिखाए गए थे वैसा ही किया और ये बात आज तक यहूदियों में प्रचलित है और ग्यार है चेले गलील में उस पहाड़ पर गए जिसे येशु ने उन्हें बताया था और उन्होंने उसके दर्शन पाकर उसे प्रणाम किया पर किसी किसी को संदे हुआ येशु ने उनके पास आकर कहा स्वर्ग और प्रिथ्वी का सारा अधिकार मुझे दिया गया है इसलिए तुम जाकर सब जातियों के लोगों को चेला बनाओ और उन्हें पिता और पुत्र और पवित्रात्मा के नाम से बप्तिस्मा दो और उन्हें सब बातें जो मैंने तुम्हें आज्या दी है मानना सिखाओ और देखो मैं जगत के अंत तक सदय तुम्हारे संग हूँ